हाँ, नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट है Denmark to create world first energy island in the North Sea. एक ही लाइन में कितने सारे फैक्ट हैं कि भाई ऐसा कौन सी कंट्री है जो नॉर्थ सी में सबसे ज्यादा लार्जेस्ट एनर्जी आइलैंड बनाने जा रहा है, that is the Denmark country. और कहाँ बनाएगा? नॉर्थ सी में बनाएगा। ये नाम से ही देखो क्लियर है, फर्स्ट एनर्जी आइलैंड, एक ऐसा आइलैंड जो क्रिएट किया जा रहा है जहां पर एनर्जी बनाई जाएगी काफी ज्यादा, मतलब इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड किया जाएगा। अगर आप इस डायग्राम को देख पाओ तो यहाँ पर आपको कई सारी टर्बाइंस नजर आएंगी, विंड टर्बाइंस, जो जिनके हेल्प से हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करते हैं। तो इस आइलैंड पर क्या होगा, कई ज्यादा amount of electricity through the renewable sources generate किया जाएगा और अल्टीमेटली सभी कंट्रीज को ये प्रोवाइड किया जाएगा। तो डेनमार्क ऐसी पहली कंट्री बन चुका है जो इतने बड़े आइलैंड को बनाएगा जहां पर आप ये इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेगा और बाकी कंट्रीज को ये प्रोवाइड करेगा। अगर हम इसके बारे में कुछ और बात करें तो फिर इसकी जो साइज है, that the size would be around the 18 football fields का जो साइज है उसके अकॉर्डिंग इसका साइज होगा। नेक्स्ट अगर हम देखें, ये it is linked to the hundreds of offshore wind turbines. It is also linked the जितने भी आपकी ऑफशोर विंड टर्बाइंस है, मतलब, अ, आइलैंड के जो पास में पानी है वहां पर काफी ज्यादा विंड टर्बाइंस लगाई जाएंगी जिसकी हेल्प से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट किया जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है, आपने ध्यान रखना। साथ में, अ, ये ध्यान रखना है कि इलेक्ट्रिसिटी जो नीड्स हैं यूरोप की, that is also be fulfilled by this energy island, जो किसने बनाया है, डेनमार्क ने बनाया है। कहाँ बनाया है, नॉर्थ सी में बनाया है और ये वर्ल्ड का सबसे ज्यादा बड़ा एनर्जी आइलैंड बनने जा रहा है। ठीक है, इतना आपने चीजें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट है आपका स्टारडस्ट 1.0। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि स्टारडस्ट 1.0 पहला रॉकेट बना है पूरे वर्ल्ड में जो कैसे चला है, ऑन दी बायोफ्यूल। बायोफ्यूल का मतलब होता है एक ऐसा फ्यूल जो लिविंग ऑर्गेनिज्म से बना है या फिर लिविंग प्लांट से बना है। अगर हम बायोफ्यूल की बात करें तो, अ, जो fuel can be made from the crops, है ना, वीट का जो लास्ट में, अ, वेस्ट बच जाता है उसको यूज करके जो कंपनीज है वो बायोफ्यूल बनाती हैं। शुगर केन का जो लास्ट में वेस्ट बच जाता है उसको यूज करके कंपनीज बायोफ्यूल बनाती हैं। तो ऐसा जो फ्यूल है that is generated with the use of plant and organisms which are living in nature, those fuel are called as biofuels. तो स्टारडस्ट 1.0 पहला ऐसा रॉकेट बना है जिसने बायोफ्यूल की हेल्प से अपने आप को लॉन्च किया है, मतलब सरकार ने इसको लॉन्च करवाया है। किसने लॉन्च करवाया है? यूएस। यूएस ने इसको लॉन्च किया है और ये स्टारडस्ट 1.0 इज द फर्स्ट। ठीक है, आपको ध्यान रखना है पहला कमर्शियल स्पेस लॉन्च है जो पावर्ड बाय द बायोफ्यूल। और जो बायोफ्यूल है ना, बेसिकली अगर हम नॉर्मल फ्यूल्स की बात करें जो यूज होते हैं रॉकेट्स वगैरह में, तो ये काफी ज्यादा थोड़ा सा कम एनर्जी एफिशिएंट है। इसी वजह से ये बहुत कम पे लोड्स के जो व्हीकल्स हैं, जो सैटेलाइट्स हैं, वो लेकर जा पाएगा। तो बेसिकली किसके लिए इम्पोर्टेंट है? It is suited for the student and low budget payloads.
मतलब जो छोटी छोटी सैटेलाइट्स हैं जो स्टूडेंट्स वगैरह बनाते हैं या फिर जो कंपनी छोटी छोटी बनाती हैं, आ, उसके रिगार्डिंग जो सैटेलाइट्स अगर आपने लॉन्च करवानी है तो इस रॉकेट के थ्रू आप लॉन्च करवा सकते हो। बड़े सैटेलाइट्स आप इसके थ्रू लॉन्च नहीं करवा सकते क्योंकि बायोफ्यूल की जो एफिशिएंसी है that is lower than the other fuel which are which are used in the rockets. ठीक है, तो नाम ध्यान रखना, स्टारडस्ट 1.0 बायोफ्यूल पे चला है, यूएसए ने बनाया है और कम पेलोड्स की सैटेलाइट्स है वो लेकर जा सकता है। नेक्स्ट है Hope probe. Hope probe is the UAE का पहला मिशन टू मार्स। देखो तीनों भी रिसेंटली आएँगे आपके। होप प्रोब हम डिस्कस करेंगे, हम लोग चाइना का तियानवन वन डिस्कस करेंगे, हम लोग नासा का परसिवरेंस डिस्कस करेंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि दोनों में क्या सिमिलैरिटीज हैं और क्या डिफरेंसेस हैं। सिमिलैरिटीज दोनों में यही हैं, सभी में यही है कि ये लोग चाहते हैं कि जो मार्स का एटमॉस्फेयर है, जो मंगल ग्रह है, उसमें कैसा एटमॉस्फेयर है, उसके सरफेस पे कौन सी रॉक प्रेजेंट है, उसकी सरफेस पे कौन सा मिनरल प्रेजेंट है, क्या यहाँ पर पहले लाइफ थी या पहले लाइफ नहीं थी, क्या वाटर के एविडेंसेस मिले हैं कि नहीं मिले हैं, ये सब जो है बेसिकली सिमिलैरिटीज हैं सभी तीनों के तीनों प्रॉब्स में। डिफरेंसेस आपने देखने धीरे धीरे करके। जो होप प्रोब है ये किसका मिशन है, वो यूएई का मिशन है। इसको और क्या बोलते हैं, it is also known as Al Amal probe. Al Amal is basically Arabic में होप बोलते हैं इसको। तो होप प्रोब या अल अमाल बोलो, दोनों ही यूएई का मिशन है to, uh, to research about the Mars planet. अगर हम देखें कि ये कैसा है, इट इज एन ऑर्बिटर। ये क्या है, ये मार्स के ऑर्बिट के अराउंड चक्कर काटता रहेगा। जैसे अर्थ के अराउंड सन मून घूम रहा है ना, तो, तो वैसे ही ये पूरा का पूरा जो स्पेसक्राफ्ट है ये जो ऑर्बिट करता रहेगा मार्स के around, because that is an orbiter spacecraft. ध्यान रखना है। नेक्स्ट अगर हम देखें लॉन्च कब किया गया था, लॉन्च किया गया था ये 19 जुलाई 2020 को ये लॉन्च किया गया था और ये कब ऑर्बिट में एंटर कर गया, in the ninth of Feb 2021। तो ये जब पहुँच गया था तब ये न्यूज में रहा था, इसलिए इसको हम लोगों ने इंक्लूड किया है। इसकी लॉन्च डेट, इसका, अ, जो पहुँचने का समय, अ, मतलब डेट और क्या इसका सिग्निफिकेंस है, क्या इसके ऑब्जेक्टिव्स है, हम लोगों को पता होने चाहिए। ठीक है, तो डेट आप लोगों ने ध्यान रखनी है। और ये पहला मिशन है जो किसी भी अरेबिक कंट्री ने भेजा है। अदरवाइज या तो यूरोपियन कंट्री होती है, फ्रांस, जर्मनी, ब्राजील वगैरह होते हैं, ब्राजील साउथ अमेरिकन होगी, या इंडिया, रशिया या यूएसए वगैरह भेजते हैं। तो पहला ऐसा अरेबिक कंट्री बन गया है यूएई जिसको मार्स एक्सप्लोरेशन में काफी ज्यादा इंटरेस्ट दिखाया है इसने। ठीक है, नेक्स्ट होप ऑर्बिटर है, इट इज ऑर्बिट, कब तक ये ऑर्बिट करेगा? The orbit will be of the 2 years according to the earth के साल। अगर एक साल में 365 डेज हैं तो ये कितने टाइम तक रोटेट करता रहेगा? अराउंड, uh, 730। तो ये तो है दो अर्थ के साल, और ये दो अर्थ के साल किसके इक्वल है? एक मार्स का साल। 1 Mars year is equal to 2 earth years. मतलब मार्स को रिवॉल्व करने के लिए अराउंड द सन ज्यादा टाइम लगता है as compare to earth, double time लगता है बेसिकली। ठीक है, तो इतने टाइम तक ये ऑर्बिट करता रहेगा अराउंड द मार्स।
नेक्स्ट है आपका चाइना का Tianwen one probe. Tianwen one probe किसका है? चाइना का है। ये लॉन्च कब किया गया था? 23 जुलाई 2020 को लॉन्च किया गया था। वो कब लॉन्च किया गया था? यूएई वाला nineteen of July, nineteen of July और ये वाला 23 जुलाई। ये कब पहुँचा है? 10 फरवरी को। वो कब पहुँचा था? 9 फरवरी को। ठीक है, दोनों साथ साथ ही इसलिए इंपॉर्टेंट है। और इसका भी जो इसमें आपने ध्यान रखना है कि भाई जो यूएई वाला था वो सिर्फ और सिर्फ ऑर्बिटर मिशन था, वो सिर्फ मार्स के अराउंड ऑर्बिट कर रहा था। लेकिन ये जो चाइना का है ये बेसिकली ऑर्बिट भी करेगा और साथ में एक रोवर भी सेंड किया है इसने जो मार्स के सरफेस पे लैंड करेगा और वहाँ पर देखेगा कि भाई कैसी रॉक प्रेजेंट है, कैसा मिनरल्स प्रेजेंट है, वो सारा का सारा वो बिल्कुल मतलब आपका नजदीक से स्टडी करेगा। तो it is China का Tianwen is the orbiter mission plus आपका लैंडर मिशन। ये मार्स के सरफेस पर लैंड भी करेगा और जो बेसिकली इंस्ट्रूमेंट चलेगा इसका बेसिकली देखने के लिए कि भी कैसी रॉक्स हैं, that is known as the rover. इस तरीके के देखो रोवर टाइप से होते हैं ये, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये चाइना का ऑर्बिटर मिशन भी है, ऑर्बिट भी करेगा और साथ में लैंड भी करेगा और अल्टीमेटली रॉक्स को नजदीक से स्टडी करेगा। तो ये तो है इंपॉर्टेंट। अगर हम तियानवन की बात करें तो ये चाइना ने लॉन्च किया है। कौन से रॉकेट से लॉन्च किया है? लॉन्ग मार्च 5 रॉकेट। ध्यान रखना है क्योंकि लॉन्ग मार्च 5 रॉकेट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि चाइना जितने मिशन अपने लॉन्च करता है वो इसी रॉकेट से लॉन्च करता है। तो अगर कोई भी मिशन अगर आ जाए जो आपको नहीं याद हो कि भी कहाँ से लॉन्च किया होगा, कैसे लॉन्च किया होगा, तो आपने रॉकेट ध्यान रख लेना है कि long march 5 is the rocket of China. ठीक है, चलो। तो अगर ये लैंडिंग साइट की अगर हम बात करें कि भाई ये जो हमने लैंडर मिशन बोला कि कहाँ पर लैंड करेगा, ये कहाँ लैंड करेगा? The area is the Utopia Planitia. जगह का नाम है बेसिकली यूटोपिया प्लानिशिया। ये आपको कहाँ मिलता है? In the northern hemisphere of Mars. अगर हम मार्स के नॉर्थ, नॉर्थ में जाएँ तो वहाँ पर एक क्रेटर है, गड्ढा टाइप सा है जिसको हम क्या बोलते हैं? यूटोपिया प्लानिशिया। वहाँ पर ये जो लैंडर मिशन है ये लैंड करेगा और वहाँ से जाकर चीजों को आगे स्टडी करेगा। ठीक बात है, रहेगा याद। लैंडिंग साइट ध्यान रखनी है, कब लॉन्च किया गया था, कब पहुँचा है और ये कैसे अलग है यूएई वाले से। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, इसमें एक और चीज अगर हम देखें, अगर चाइना ने ये जो लैंड करवाना है, अभी फरवरी में तो ये पहुँचा है अराउंड मार्च अप्रैल मई, मई के अराउंड ये लैंड करवाएँगे विद इन द 3 मंथ का टाइम। अगर चाइना सक्सेसफुली इसको लैंड करवा देता है तो it will become the third country after USA and USSR which is successful in landing the missions into the surface of the Mars. तो थर्ड कंट्री बन जाएगा। अभी तक सिर्फ ऐसी दो कंट्रीज हैं जो सक्सेसफुल रही हैं मार्स के सरफेस पर लैंड करने में, that is USA and USSR, Russia वाला टाइम, और जो चाइना थर्ड बन जाएगा अगर वो लैंड करवाने में सक्सेसफुल रहा तो। इंडिया बन सकता था, इंडिया का मार्स ऑर्बिटर, इंडिया का जो मॉम मिशन था, मंगलयान था, वो भी कैसा मिशन था? It was just an orbiter mission, जैसे यूएई वाला ऑर्बिटर मिशन है। ठीक है, चलो नेक्स्ट अगर हम देखें नासा का परसीवरेंस।
नासा का परसिवरेंस ये क्या क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये भी मार्स के सरफेस पे पहुँच चुका है। मार्स के सरफेस पे मतलब ये लैंड भी कर चुका है। कब किया इसने लैंड? एटीन्थ ऑफ फरवरी में इसने लैंड कर लिया है। और ये लॉन्च कब किया गया था? It was launched at the thirtieth of July of 2020। UAE वाला नौ, उन्नीस जुलाई को लॉन्च किया गया था, आपका चाइना का तियानवन तेईस जुलाई को लॉन्च किया गया था और ये नासा वाला थर्टीथ जुलाई को लॉन्च किया गया था। सभी की लॉन्च डेट, सभी की पहुँचने की डेट आपने ध्यान रखनी है, पेपर में क्वेश्चन आते हैं इन पे, तो अगर पढ़ ही रहे हो तो याद भी करना शुरू ही कर दो साथ साथ। तो जो है आपका थर्टीथ ऑफ जुलाई में लॉन्च किया गया था और ये जो है अल्टीमेटली मार्स के सरफेस पर जा चुका है। कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पर मार्स पर ही उतरा है? द जगह का नाम is Jezero crater. Jezero crater, crater basically हल्का सा बड़ा सा गड्ढा, मतलब इतना गड्ढा भी नहीं कि वो निकल ना पाए वहाँ से, बट एक ऐसा एरिया जहाँ पर प्रिमिटिव लाइफ ऑफ मार्स का जो है वो देखने को मिल सके। तो जेजेरो क्रेटर, चाइना का तियानवन कहाँ आना था? यूटोपिया प्लेनिशिया पे, ठीक है। ये वाला जेजेरो क्रेटर पर पहुँच चुका है, उसने पहुँचना है अभी, ठीक है। तो ये चीजें इसमें इंपॉर्टेंट है। इसमें एक और चीज इंपॉर्टेंट क्या है कि भाई इसमें एक और है MOXIE, Mars oxygen ISRO experiment. इस बेसिकली इस इंस्ट्रूमेंट का काम क्या है, मार्स का जो आपका एटमॉस्फेयर है उसमें CO2 बहुत ज्यादा है, उस CO2 को आपने कन्वर्ट करना है इनटू दी ऑक्सीजन। वो ऑक्सीजन आपके ह्यूमंस नीड्स के लिए भी काम आएगी, वो ऑक्सीजन आपके एज अ फ्यूल भी काम आएगी। तो ज्यादा फ्यूल आपको अर्थ से लेकर जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसका काम बेसिकली क्या है कि वापस भी आएगा मार्स वाला मिशन दोबारा अर्थ पे, सारे के सारे रॉक सैंपल्स वगैरह इकट्ठे करके। तो जाने में फ्यूल जाना था, आते टाइम भी फ्यूल चाहिए है, तो जाते टाइम के लिए तो भेज के भेजा हुआ है इसके साथ में, लेकिन जब ये वापस आएगा तो जो CO2 की है, म-, जो मार्स के एटमॉस्फेयर में CO2 है, उसको आपने ऑक्सीजन में कन्वर्ट करवाना है और उस ऑक्सीजन को एज अ फ्यूल यूज करना है फॉर वापस आने के लिए। तो that is an instrument MOXIE, ये आपने ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इस इंस्ट्रूमेंट से क्या होगा, मार्स के सरफेस की, मार्स के एटमॉस्फेयर की जो CO2 है that will be converted into the O2 and that will be used as a fuel for come back from the Mars to earth again, ठीक है। चलो, तो और एक और चीज इसमें ये है, साथ में एक और इसमें इंपॉर्टेंट है Ingenuity. Ingenuity is the name of helicopter, जो पहली बार कोई भी ऐसा हेलीकॉप्टर जो मार्स के एटमॉस्फेयर में घूमेगा, that is the name of the helicopter is Ingenuity. ये भी परसिवरेंस मिशन का ही पार्ट है, ठीक है। तो इसमें मॉक्सी आपने ध्यान रखना है, इंजेन्युइटी हेलीकॉप्टर आपने ध्यान रखना है, परसिवरेंस का काम क्या है, it is also orbiter, it is also lander mission, ठीक है। यूएई वाला सिर्फ ऑर्बिटर था, बाकी चाइना और यू, अ, नासा वाला दो, दोनों ही क्या है आपके लैंडर मिशन है। चाइना वाले ने लैंड करना है, ये वाला लैंड कर चुका है ऑलरेडी, ठीक है। चलो नेक्स्ट है वर्ल्ड वेटलैंड्स डे, कब मनाया जाता है? दो फरवरी को ये मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि दो फरवरी 1971 में, टू फेब 1971 में एक कन्वेंशन साइन की गई थी जिसका नाम था रामसर कन्वेंशन।
रामसर कन्वेंशन काफी कंट्रीज ने साइन किया था, जिसके अंडर कंट्रीज ने क्या ये प्रतिज्ञा ली थी, जितने वेटलैंड्स हैं हमारी कंट्री में, वेटलैंड्स मतलब आपका लेक हो गया, आपका पॉन्ड वाला एरिया होगा, आपका रिवर है, जो कोई भी ऐसा एरिया जो विद इन दी वाटर है, ठीक है, जो विद इन दी वाटर है that area is the wetland. तो वो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं आपके बर्ड्स के लिए, बाकी और चीज़ों को, बाकी और एनिमल स्पीशीज के लिए भी, आपके ड्रिंकिंग वाटर के लिए भी, है ना। तो ये सब वेटलैंड को सुरक्षित करना है आपने अपनी कंट्री में। और इसको काम करने के लिए कौन सी ऐसी कन्वेंशन है जो है फोर्स में, that is the Ramsar convention, जो 2 फरवरी 1971 को साइन किया गया था। और उसी डे को हम क्या मनाते हैं, वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाते हैं। इसकी आपको थीम भी ध्यान रखनी है, थीम भी हम लोगों ने कहीं लिखी है। Theme is the water wetland, theme is the wetland water. Theme of this world wetland day is the wetland water. और अगर हम इंडिया की बात करें, इंडिया ने भी साइन की हुई कन्वेंशन, तो इंडिया में अभी कितनी साइट्स हैं, देयर आर 42 रामसर साइट्स या फिर 42 वेटलैंड्स ऐसे हैं जिसको सुधारने के लिए, जिसकी कंजर्वेशन के लिए सरकार ने काफी ज्यादा इनिशिएटिव्स उठाए हैं अपने टाइम में। तो 42 sites are the Ramsar sites in India. और रामसर कन्वेंशन कब थी, 1971 में साइन की गई थी और 1975 में ये, आ, इम्प्लीमेंटेशन इसकी शुरू हो चुकी थी। ठीक है, 71 में ये लॉन्च किया गया था, 75 में इम्प्लीमेंट हो चुका था और इंडिया भी इसका पार्ट है। और वर्ल्ड वेटलैंड डे आपका सेकेंड ऑफ फेब को मनाया जाता है और इसकी जो थीम है दैट इज वेटलैंड वाटर। ठीक है, थीम ध्यान रखने क्योंकि थीम पेपर में आती हैं कई बार। ठीक है, चलो नेक्स्ट है world sustainable development summit W S D S. तो ये समिट होती क्या है, कौन कंडक्ट करवाता है और ये क्यों न्यूज में थी? न्यूज में इसलिए है क्योंकि इसका जो ट्वेंटियथ एडिशन है वो रिसेंटली इनॉग्रेट किया था फरवरी वाले एरिया में। इस समिट का जो आपका थीम है that is redefining our common future, safe and secure environment for all. इतना ध्यान रखने की, मतलब याद तो रखनी है थीम आपको, बट, uh, समिट के अगर बारे में बताऊं मैं थोड़ा बहुत आप लोगों को, तो, uh, ये ऐसी समिट है जो कौन, कौन आपका ऑर्गेनाइज करता है, TERI, the energy and research institute of India. It is being organised by the TERI, the energy and research institute of India. ये बेसिकली इसलिए ऑर्गेनाइज करवाई जाती है क्योंकि there are different issues of developing country and developed country as compare, if we compare the climate issues. जो क्लाइमेटिक चेंज है ना, जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, वो ग्लोबल, वो ग्लोबल वार्मिंग जो है डेवलप्ड कंट्रीज को अलग तरीके से, अ, इम्पैक्ट करेगी और डेवलपिंग को ज़्यादा अलग तरीके से इम्पैक्ट करेगी। लेकिन जो बर्डन है, जो ज़्यादा अमाउंट ऑफ एक्सप्लोइटेशन है, that would be borne by the developing countries.
तो डेवलपिंग कंट्रीज की बेसिकली समिट है जिसमें ये सारे मिलके बोलते हैं कि भाई क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए, क्लाइमेट का जो इशू है उसको ठीक करने के लिए हम लोग क्या-क्या स्टेप्स उठा सकते हैं। तो ये सब समिट में बोला जाता है। तो that is summit is world sustainable development summit. और ये कौन ऑर्गेनाइज करवाता है, क्या इसका बेसिक फीचर है, क्या इसकी थीम है, ये आपने ध्यान रखनी है। ठीक है, चलो अगर आप थीम को ध्यान से देखो तो ये है redefining our common future, safe and secure environment for all. चाहे वो डेवलपिंग कंट्री में कोई भी कंट्री हो, चाहे वो डेवलप्ड कंट्री ही क्यों ना हो, उन सब का जो फ्यूचर है that is, uh, that is common. क्योंकि क्लाइमेट चेंज जो है इम्पैक्ट भले ही डेवलप्ड कंट्रीज को कम करे बट अल्टीमेटली करेगा तो ना, अभी नहीं तो मैं, अ, पचास साल बाद करेगा। तो कॉमन फ्यूचर तो यही है कि आपको जो डेवलपमेंट है दैट शुड बी सस्टेनेबल। आपने अपनी इकोनॉमिक ग्रोथ करने के लिए एनवायरनमेंट से छेड़छाड़ नहीं करनी है। ठीक है, तो ये सब बेसिकली बात होती है वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट में, जिसमें मेनली डेवलपिंग कंट्रीज आपस में बैठती हैं और ये देखती हैं कि भाई क्या हम चीज़ें कर सकते हैं to stop the climate issues और ग्लोबल वार्मिंग। ठीक है, इसकी थीम ध्यान रख लेना कि किसने ऑर्गेनाइज करवाया है और क्या इसका बेसिकली, अ, मोटो है। नेक्स्ट देखते हैं कार्बन वॉच। कार्बन वॉच इसलिए न्यूज में थी क्योंकि चंडीगढ़ ऐसा पहला सिटी बन गया है जिसने कार्बन वॉच के कंसेप्ट को इंप्लीमेंट किया है। कार्बन वॉच एक ऐसी वॉच है जो किसी भी पर्सन के कार्बन फुटप्रिंट को नोट करती है। कार्बन फुटप्रिंट का मतलब होता है कि आपने कितने ज्यादा amount of green house gas emit किए हैं। जैसे CO two is a green house gas, आ, तो आपने कितनी सी ओ टू एमिट करी है, आपने ऐसा कौन सा काम किया है जिससे वजह से ग्लोबल वार्मिंग और ज़्यादा होने वाली है। That is a kind of watch जो आपके ग्लो, जो आपके कार्बन फुटप्रिंट्स को जो है ये, आ, को ये मेजर करती है। तो ये सिटी जो है चंडीगढ़ पहली बनी है। तो अगर हम कार्बन फुटप्रिंट की बात करें तो it's the amount of green house gases specially CO two released into the atmosphere by a particular human activity. आपने कोई भी एक्टिविटी करी है उससे वजह से जितनी भी ग्रीन हाउस गैसेस आपने रिलीज करी है एटमॉस्फेयर में, that would be your carbon footprint. और वो कार्बन फुटप्रिंट कौन मेजर करेगा? कार्बन वॉच मेजर करेगा। और Chandigarh has become the first city which has implemented the, uh, policy of carbon watch. ठीक है, रहेगा याद, इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना। नेक्स्ट है government to monitor the OTT content. OTT मतलब over the top, over the top platforms. जैसे आपका नेटफ्लिक्स है, प्राइम वीडियो है, ऑल्ट बालाजी है, ये जितने भी आपके कंटेंट हैं ये बेसिकली आपका ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म्स हैं जिस पर रेगुलेशन सरकार की नहीं थी अब तक। लेकिन सरकार ने बोला है कि जो भी कंटेंट इन, इन प्लेटफॉर्म्स पर आ रहा है वो थोड़ा सा, अ, रेगुलेट करने की जरूरत है, अदरवाइज जो मन में आता है लोग वो, अ, रिलीज करना शुरू कर देते हैं। तो सरकार ने बोला है कि जितने भी आपके ये ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म्स हैं they would now be under regulation by the ministry of information and broadcasting. ये अपने मिनिस्ट्री ध्यान रखनी है, the ministry is information and broadcasting, जो ये रेगुलेट करेगी सारे के सारे ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म्स के कंटेंट को खास करके। ठीक है, और अगर हम देखें तो ये जो रूल्स हैं, rules are the Information technology intermediary guidelines and digital media ethic code rule 2021। कुछ याद करने की जरूरत नहीं, सिंपल याद रखो, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स 2021, बस। आईटी रूल्स 2021 के अंडर ये बोला है सरकार ने कि भाई अब से हम लोग क्या करने जा रहे हैं, जितना भी content over the top platforms पर है they would be under the regulation of the ministry of information and broadcasting. ठीक है, इसमें एक और चीज इन लोगों ने क्या बोली है कि there would be three tier grievances redressal mechanism. अगर आपको या फिर किसी को भी, किसी को कोई दिक्कत है कि भाई ये जो कंटेंट दिखाया जा रहा है ये इतना आ, अच्छा कंटेंट नहीं है, फिर उसको बैन कर देना चाहिए, सोसाइटी के लिए अच्छा नहीं है, आ, लोगों में मिसलीड, लोगों को मिसलीड करता है, तो अगर कोई भी आपकी दिक्कत है तो आपको आपके इस ग्रीवांस को रिड्रेस किया जाएगा, आपकी इस समस्या को ठीक किया जाएगा, को सुना जाएगा। That is the three tier mechanism. तीन ऐसे स्टेप्स होंगे जो आपने आ, पहले करने हैं। पहले तो क्या होगा कि जो ओटीटी प्रोवाइडर है, मान लो आपने नेटफ्लिक्स पे कोई शो देखा जिसमें आपको लगता है कि भाई कंटेंट जो सोसाइटी के लिए अच्छा नहीं है, तो पहले तो आप नेटफ्लिक्स वालों को फ़ोन किया, नेटफ्लिक्स को ईमेल किया, या फिर अपनी जो, जो भी रिपोर्ट किया है आपने कि आ, हमें ये अच्छा नहीं लगा है तो आपको अपने इस, इस प्लेटफॉर्म से ये हटा देना चाहिए। तो पहले तो आपने किसको कंप्लेंट करी, नेटफ्लिक्स को ही, जहां पर आपको वो, आ, शो देखा था आपने, ठीक है, या प्राइम वीडियो पे देखा तो वहाँ प्राइम वीडियो वाले को मेल करोगे, उसको रिपोर्ट करोगे, मतलब जहां पर आपने शो देखा है उस, आ, मीडिया को, उस, आ, प्लेटफॉर्म को आप पहले कंप्लेन कर दोगे। अगर वो नहीं सुनते हैं आपकी तो क्या है, there is another step. Second में है आपकी सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी। एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन, एक ऐसी कमीशन बनाई है जो सभी ने मिलकर बनाई है। नेटफ्लिक्स वाले कुछ बंदे हैं, आ, प्राइम वीडियो वाले कुछ हैं, हॉटस्टार वाले कुछ हैं, ऑल्ट बालाजी वाले कुछ हैं, है ना, एमएक्स प्लेयर वाले कुछ हैं। इन सब ने मिलकर अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई है, that is self regulatory body. अगर आपकी कंप्लेन नेटफ्लिक्स वाले नहीं सुनते हैं, जहां पर आपने शो देखा था, हम उसी का एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं, तो आप अपनी कंप्लेन किसको लिखोगे, इस सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी को लिखोगे, ठीक है। अगर ये भी ढंग से काम नहीं करती है, ये भी आपके ग्रीवांस को रिड्रेस नहीं करती है, तो अल्टीमेटली आप कहाँ जाएंगे, अल्टीमेटली आप जाएंगे गवर्नमेंट के पास। ये पावर है, government has overriding powers in this form of oversight mechanism, जिसमें अगर कोई फंक्शन उनको करना है, कोई एक्टिविटी को उनको बैन करना है, तो वो इजीली कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चांसेस, अ, प्रोवाइडर्स को भी दिया गया है, प्लेटफॉर्म वालों को, कि भाई आप, अ, जो रिपोर्ट आपके पास आई है कम से कम उसको, अ, ध्यान से देखो, पढ़ो और उसके लिए कोई, अ, एक्शन लो। अगर आप नहीं करते हो तो अल्टीमेटली पहला वो प्रोवाइडर, सेकंड आपकी सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी जो सभी कंपनीज ने मिलकर बनाई हुई है, और थर्ड अगर कहीं पर भी रिड्रेस, अ, ग-, ग्रीवा-, ग्रीवांस रिड्रेस नहीं होता है तो फिर अल्टीमेटली गवर्नमेंट के पास जाओ, गवर्नमेंट उनको वो ऑर्डर दे सकती है कि भाई आपको इतनी बार बोला है इस कंटेंट मत रिलीज करो, फिर भी आपने ऐसा कंटेंट रिलीज किया है, लोगों ने कंप्लेन करी है, आपने फिर भी नहीं सुनी है, तो हम आपको ये ऑर्डर देते हैं कि अपने प्लेटफॉर्म से ये कंटेंट जो है वो खत्म कर दो, otherwise there would be some punishment for you. ठीक है, तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है अंडर दिस ओटीटी कंटेंट वाला बिल। तो गवर्नमेंट ने इनको बेसिकली अभी, अ, दोबारा से रेगुलेशन के अंदर लेकर आया है। पहले क्या था, डिजिटल मीडिया है, डिजिटल मीडिया ये अभी सरकार के अंडर नहीं आती थी, ठीक है, लेकिन अब ये आती है under this rule, IT rule 2021। ठीक है, चलो नेक्स्ट है आपका कपिला, है ना। कपिला इज ए कैंपेन जिसकी फुल फॉर्म है आपकी for intellectual, it is the, uh, Kalam programme for intellectual property literacy and awareness campaign. नाम से ही बिल्कुल क्लियर है कि भाई एक ऐसा कैंपेन चलाया गया है जिसमें जितने भी आपके हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स हैं, जैसे आईआईटी है, आईआईएम है, या फिर और भी बी स्कूल्स हैं आपके जितने भी, अगर उनमें कोई स्टूडेंट या कोई टीचर रिसर्च करता है तो उसके लिए उनको कॉपीराइट्स होते हैं कि भाई रिसर्च मैंने करी है, कोई इसको मिसयूज ना कर ले। तो basically these are the intellectual property rights कि भाई मेरा सामान है, ये कोई और ना यूज कर ले, इसका मतलब मुझे ये आइडिया होना चाहिए कि मैं इसको कॉपीराइट इशू करवा लूँ या मैं पेटेंट करवा लूँ इस चीज़ को, that is intellectual property rights. तो इसके रिगार्डिंग सभी स्टूडेंट्स और, अ, फैकल्टी को, जितने भी आपके हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स हैं, उन सबको अवेयरनेस प्रोवाइड करनी है कि भाई अगर आप कभी भी कोई रिसर्च करते हो तो आपके, आपका उसके ऊपर राइट है, और अगर आपकी उस रिसर्च को कोई और यूज करता है तो फिर वो पनिशेबल ऑफेंस है। अगर आपसे बिना पूछे करता है तो, पूछे कर रहा है तो बात अलग है, लेकिन अगर बिना पूछे आपके कंटेंट का मिसयूज कर रहा है तो that is against the intellectual property rights of the person. तो ये अवेयरनेस जनरेट करवाने के लिए सरकार ने क्या शुरू किया है, एक कपिला कैंपेन शुरू किया है, Kalam programme for intellectual property literacy and awareness campaign. ठीक है, चलो नेक्स्ट है आपका शहतूत डैम। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि शहतूत डैम अभी इंडिया और अफगानिस्तान ने रिसेंटली रिलीज किया है। इंडिया ने इसकी काफी हेल्प करी है अफगानिस्तान की। हेल्प क्या इंडिया ने ही बनवाया है, इंडिया ने सारा फंडिंग प्रोवाइड किया है। तो this is the Shahtoot dam जो किस रिवर पे बना है आपका, it is at the Maidan river. Maidan river पर ये बना है and Maidan is the tributary of Kabul river. अगर ये काबुल रिवर जा रही है तो अल्टीमेटली यहाँ पर ये मैदान रिवर है, इस मैदान रिवर के ऊपर क्या बनाया गया है, शहतूत डैम बनाया गया है। और ये इंडिया अफगानिस्तान का फ्रेंडशिप डैम नंबर 2 है। पहला डैम कौन सा बनाया था इंडिया ने अफगानिस्तान में, it was the Salma dam. The Salma dam जो था आपका हेरात रिवर पे, अफगानिस्तान में ही है दोनों। ठीक है, शहतूत डैम इंडिया अफगानिस्तान, अफगानिस्तान में ये है सेकेंड डैम है on the Maidan river which is a tributary of Kabul river in the Afghanistan. ठीक है, चलो नेक्स्ट है आपका डिकैनसोनिया। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो सबसे अर्लीस्ट फाउंड मैमल्स हैं उसके आपके ये फॉसिल्स मिले हैं डेकेनसोनिया के on the roof of the Bhimbetka caves in the Madhya Pradesh of India. ठीक है, तो ये बेसिकली क्या है आपके, it is the earliest known living animal. Dickinsonia is the सबसे पहला जाना जा, मतलब जानने वाला आपका लिविंग एनिमल सबसे पहले आया होगा, उसके हमें फॉसिल्स मिले हैं ऑन द भीमबेटका केव्स। तो आपने इसका नाम ध्यान रखना है, कहाँ पर ये मिला है, ये आपने ध्यान रखना है। ठीक है, चलो नेक्स्ट अगर हम देखें संदेश। संदेश इज बेसिकली सरकार द्वारा चलाया गया मैसेज प्लेटफॉर्म। जैसे WhatsApp is the messaging platform, वैसे ही सरकार का है ये संदेश प्लेटफॉर्म। ये सरकार द्वारा खुद ही बनाया गया है, किसी और कंपनी का नहीं है, इंडिजिनसली डेवलप्ड है। तो ये क्या है आपका, किसने बनाया है ये, नेशनल इंफॉर्मेटिक सेंटर ने बनाया है सरकार के under, on the lines of WhatsApp. जैसा व्हाट्सएप है वैसा ही संदेश से मैसेज आप, आ, मतलब सेंड कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं व्हाट्सएप के जैसे, बिल्कुल सेम चीज़ है। बट हल्का सा आपने ध्यान रखना है इसमें कि इसमें जो भी कम्युनिकेशन आपने करनी है, मैसेज भेजने हैं, उसके लिए आपको मोबाइल नंबर चाहिए, व्हाट्सएप के लिए भी चाहिए, और इसके लिए आपको ईमेल भी चाहिए, एक वैलिड ईमेल। ठीक है, तो वैलिड ईमेल चाहिए और साथ में एक मोबाइल नंबर चाहिए, ये दोनों में से कोई एक चाहिए। ठीक है, दोनों जरूरी नहीं, एक भी चल जाएगा। बस इसमें, अ, न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि एक तो सरकार ने ये लॉन्च किया था, और साथ में इसलिए न्यूज़ में था क्योंकि लोगों ने ये बोला कि भाई आप अपना संदेश पर एक बार जो फ़ोन नंबर आप रजिस्टर कर दिया उसको आप चेंज नहीं कर सकते। जैसे हम व्हाट्सएप में कर लेते हैं नंबर चेंज, वैसे संदेश में नहीं हो पाता, तो आपको दोबारा से इंस्टॉल करके दोबारा से नया यूजर बनना पड़ता है उसमें, अदरवाइज उसमें आप नंबर चेंज नहीं कर सकते, ईमेल चेंज नहीं कर सकते। तो लोगों ने ये बोला था कि अगर निकाल ही रहे हो कोई आप तो ढंग की ही निकाल लो, व्हाट्सएप से कम से कम ऊपर लेवल की तो हो, लोअर लेवल की निकालने का क्या मतलब है, है ना। तो वो लोग व्हाट्सएप यूज करेंगे, संदेश यूज नहीं करेंगे। बस हल्का सा इसमें ये है कि आपकी थोड़ी सी प्राइवेसी ज़्यादा रहेगी, बट प्राइवेसी नहीं भी रह सकती, सरकार आपका डेटा ले सकती है, व्हाट्सएप से भी ले सकती है डेटा वो तो आपका। बट ये सब तो थोड़ा दो दूसरे इश्यूज हो गए, बट जो प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है हमारे लिए वो यही है कि संदेश जो है एनआईसी ने रिलीज करा था, लॉन्च किया था, एक इंडिजिनस डेवलप्ड आपकी टेक्नोलॉजी है और कुछ इश्यूज हैं इसमें वो हम लोगों ने डिस्कस किए हैं अभी। चलो नेक्स्ट है आपका उड़ीसा का कार्लापत सेंचुरी। ये न्यूज में था क्योंकि अभी रिसेंटली छह हाथियों की इसमें डेथ हुई है उड़ीसा की कार्लापत सेंचुरी में, that is the Karlapat sanctuary of Odisha. तो ये न्यूज में है, इसकी जगह का नाम क्या है सर, ये एलिफेंट्स मरे हैं वो किससे मरे हैं आपके, हेमोरेजिक सेप्टिसीमिया डिजीज का नाम है। डिजीज कौन सी है ये, ये एक बैक्टीरियल डिजीज है जो किसी भी, दूषित पानी या दूषित हवा से ये अल्टीमेटली हो जाता है। तो इस फीवर के चलते हुए, इस डिजीज के चलते हुए छह हाथियों की डेथ हो गई थी in the Karlapat sanctuary of Odisha. नाम ध्यान रख लेना, डिजीज ध्यान रख लेना, कौन से स्टेट में है ये ध्यान रख लेना प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, चलो नेक्स्ट है आपका ई छावनी पोर्टल। ई छावनी पोर्टल है बेसिकली आपको छावनी से ध्यान रख लेना चाहिए कि भाई कैंटोनमेंट बोर्ड्स जो होते हैं, जो कैंट एरियाज होते हैं, उनके लिए लॉन्च किया गया है by the ministry of defence. Ministry of defence ने ई छावनी पोर्टल लॉन्च किया है। जितने भी कैंट एरियाज में रहने वाले लोग हैं, अगर उनको कोई वाटर कनेक्शन लेना है, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन लेना है, बर्थ सर्टिफिकेट, बर्थ रजिस्टर करवाना है, डेथ रजिस्टर करवाना है, ये सब का सब वो कहाँ करवा सकते हैं आकर, इस ई छावनी पोर्टल में वो आकर करवा सकते हैं। ठीक है, तो ये सिर्फ और सिर्फ किन के लिए है, कैंटोनमेंट एरियाज के लोगों के लिए ही है, बाकी पूरी इंडिया वालों के लिए नहीं है। ठीक है, ध्यान रहेगा किस चीज के लिए हम लोगों ने अभी डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट है आपका Nathula. Nathula La is basically a pass. तो नथुला जो है आपका वो कहाँ पर है? That is at the border of Sikkim and Tibet. Sikkim Tibet autonomous region of China. तो सिक्किम तिब्बत आ जाए, सिक्किम चाइना आ जाए, आप लोगों को ध्यान रखना दोनों ही सेम चीजें हैं, क्योंकि तिब्बत पर चाइना ने कब्जा अपना लिया हुआ है। ठीक है, तो ये जो नथुला है that is between the Sikkim and Tibet autonomous region of China. ये न्यूज में इसलिए था क्योंकि कई सारे जो टूरिस्ट जहाँ पर घूमने के लिए गए थे वो काफी एवलांच में दब गए थे, तो सरकार जो मिलिट्री थी हमारे, उन्होंने काफी जद्दोजहद के बाद उनको बाहर निकाला था। That is why this law was in the news. तो ये कहाँ पर है? It is the mountain pass in the Himalayas which connect the Sikkim and the Tibet autonomous region of China. ठीक है, चलो नेक्स्ट है international mother language day. Mother language day है, आपने डे ध्यान रखना है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ फेब्रुअरी, ये इंपॉर्टेंट है। एक तो ये डे ध्यान रखना है कि भाई किस दिन मनाया जाता है और इसकी थीम क्या है। थीम है आपकी fostering multilingualism for inclusion in education and society. कहने का मतलब ये है कि सिर्फ एक लैंग्वेज, अगर हम एक लैंग्वेज को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं, उस चक्कर में जो हमारी मदर लैंग्वेजेस है वो बहुत सफ़र करती हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर आप इंग्लिश को प्रमोट कर रहे हो तो आपकी हिंदी सफ़र नहीं करनी चाहिए। तो दोनों की ही विद साइमल्टेनियस जनरेशन होनी चाहिए, साइमल्टेनियस डेवलपमेंट होनी चाहिए। तो ये डे यही याद दिलाता है कि भाई आपको, आपको सिर्फ एक, एक लैंग्वेज को फॉलो नहीं करना है, आपको अपनी लैंग्वेज भी मेंटेन करके रखनी है। That is the International Mother Language Day, 21st of Feb. It is by the announce, it is announced by the UNESCO. Important है कि भाई ये जो डे है वो किसने लॉन्च किया है? यूनेस्को ने किया है, यूनिसेफ ने किया है, यूएनजीए ने किया है, तो यूनेस्को ध्यान रखना है आपने। चलो थीम आपने देख ही ली है। आईएनएस उत्क्रोश, ये इंपॉर्टेंट था क्योंकि आईएनएस उत्क्रोश जो है रिसेंटली अंडमान निकोबार वाला आइलैंड जो है उसमें क्या बना है? It is the Indian naval air station. Indian naval air station बनाया गया है। ये किसके पास है? आईएनएस जरावा के ये पास है, हल्का सा, जो, जो भी अंडमान निकोबार में ही है। देखो ध्यान रखना, it is the Indian naval air station.
सिर्फ नेवल स्टेशन नहीं है, नेवल एयर स्टेशन है। खास करके एयरफोर्स और नेवी की आपस में जो हारमोनी है कि जो आपस में आ, इनकी कॉन्सोनेंस बनी हुई है उसके रिगार्डिंग है ये, ठीक है। तो इंडियन नेवल एयर स्टेशन है और इंडियन नेवल बेस जो है, सिंपल नेवल बेस जो है, that is I N S Jarawa, both are in the Andaman and Nicobar Islands. तो I N S उत्क्रोश आपने ध्यान रखना है, it is the Indian naval air station. Basically काफी बड़ा एरिया है जिसको अल्टीमेटली डेवलप किया जाएगा, जिसमें एयरक्राफ्ट भी आ सकते हैं, जो एयरक्राफ्ट लॉन्च भी हो सकते हैं, एयरक्राफ्ट की लैंडिंग भी हो सकती है, वो सब चीज़ें जितनी फैसिलिटीज होनी चाहिए वो इस एरिया में मिलेंगी आपको, ठीक है। चलो नेक्स्ट है आपका यूथुरु थिला फालू। यूटीएफ से ध्यान रखेंगे नॉर्मली ये एक काइंड ऑफ पोर्ट प्रोजेक्ट है, हार्बर प्रोजेक्ट है between India and Maldives government. तो इंडिया और मालदीव्स के बीच में अग्रीमेंट साइन हुआ था, जिसके अंडर इंडिया ने ये बोला कि मालदीव्स में जाके हम लोग क्या करेंगे, इस हार्बर को उथुरु थिला फालू यूटीएफ से ध्यान रखेंगे कि हम इसको डेवलप करेंगे ताकि मालदीव से होने वाला जो ट्रेड है उसमें थोड़ी सी बढ़ोतरी हो सके, मतलब मालदीव्स का थोड़ा सा ट्रेड बढ़ सके बाकी अराउंड द कंट्रीज के साथ में, ठीक है। चलो, तो इसलिए इंपॉर्टेंट था ये। नेक्स्ट है new asset reconstruction and asset management company to be setup. ये बजट में ही था, बजट में इसलिए नहीं करवाते क्योंकि थोड़ा सा डिटेल में करना था इसे हमें। तो ये नाम से ही क्लियर है, new asset reconstruction and asset management company. देखो ऐसी कंपनी, जैसे अगर हम स्टार्ट से बात करें तो आ, कोई भी जो बैंक है उसमें कई, वो बैंक कई लोगों को लोन देता है। अगर उसने मुझे लोन दिया और मैंने उसको नब्बे दिन की जो मेरी किश्त थी, हर महीने किश्त जाती है, ईएमआई जाती है, अगर मैं वो तीन महीने लगातार ना दूं तो मतलब वो जो लोन है उसके लिए पैसे सरकार बैंक को दोबारा नहीं जा रहे, तो वो क्या बन गया, उसके लिए एनपीए बन गया है, वो नॉन परफॉर्मिंग एसेट। मतलब नब्बे दिन के अंदर अंदर अगर कोई किश्त नहीं आती है तो that asset will become the non performing asset. तो अब उसके लिए जो लोन दे दिया है अल्टीमेटली, मान लो मेरे को हजार रुपए का लोन दिया था, एक लाख रुपए का लोन दिया था, तो वो एक लाख क्या बन गए, नॉन परफॉर्मिंग एसेट दोबारा वापस नहीं आएंगे। तो ऐसे एसेट, ऐसे नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स को खरीदने के लिए कि भाई एक लाख जो है एक कंपनी बन गई, उस कंपनी ने वो एक लाख रुपए बैंक को दे दिए और अब उस कंपनी का काम है कि वो मुझसे एक लाख रुपए कैसे निकलवाए, कि क्या मैंने जो चीज़ गिरवी रखी हुई थी उसको वो बेच दे या फिर कोई और अलग मेथड यूज करे लोन वापसी के लिए। तो वो कंपनीज होती हैं आपकी asset reconstruction and asset management company, जो अल्टीमेटली क्या होती हैं, जो किसी भी बैंक के एनपीएस को फुलफिल करने के लिए काम आती हैं। ठीक बात है, इतना तो ये क्रक्स ऑफ दी वो है। ये नेक्स्ट ये लिखा हुआ it will look after the NPA of the stressed banks, और ये सारे वो काम करेगा अल्टीमेटली जो किसी भी बैंक को, किसी भी बैंक को करने चाहिए थे।
है ना? तो वो बैंक का ही रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो आ, अपना लोन वापस करवा पाए। लेकिन अगर वो नहीं करवा पाई है बाई एनी मीन्स तो वो किसको बेच देगी? एक नई ऑर्गेनाइजेशन उसको बेच देगी। अब वो उसका काम है कि वो लोन के पैसे चुकवा पाए या फिर नहीं चुकवा पाए। ठीक बात है? चलो। नेक्स्ट हम देखते हैं agricultural infrastructure and development cess ये हम लोगों ने पहले छोड़ दिया था तो अभी रिसेंटली इसको डिस्कस करेंगे। ये क्या है आपका agriculture infrastructure and development cess cess का मतलब होता है it is a kind of tax on tax है ना? अगर मान लो किसी चीज़ पर कोई चीज़ सौ रुपए की है, उस पर टैक्स लगा है चार रुपए फोर परसेंट तो वो कितने की होगी? एक सौ चार रुपीज होगी। अगर मैंने उस पर दो परसेंट सेस और लगा दिया तो वो सेस किस पे लगेगा? उस चार रुपए पर लगेगा। तो चार का two percent is the point eight तो अब वो चीज़ टोटल कितने की हो गई? वो हो गई one zero four point eight rupees की वो हो गई, जिस पर चार जो था वो तो टैक्स था और जो पॉइंट एट रुपीज़ है वो क्या है? वो सेस है। It is the tax on tax amount तो एक ऐसा सेस जो एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए काम आएगा, क्योंकि उसमें जो पैसा आएगा वो किसके लिए यूज़ होगा? To develop the infrastructure of agriculture of India ठीक बात है? तो ये बजट 2021 में सरकार ने लॉन्च किया है। अगर हम देखें कि भाई इसकी हाईलाइट्स क्या हैं, इसकी हाईलाइट्स हैं कि भाई ये बहुत कम अमाउंट में लगाया जाएगा। सरकार ने कुछ चीज़ें डिसाइड की थी कि भाई हम इस पर ये सेस लगाएँगे, जिसमें से कुछ है कि भाई आपका पेट्रोल पर जो है टू पॉइंट फाइव रुपीज़ ढाई रुपये लगेगा, डीजल पर चार रुपए लगेगा, गोल्ड, सिल्वर और डोर बार्स पर आपका फाइव परसेंट लगेगा। तो कुछ चीज़ें सरकार ने ऐसी बोली थी कि भाई हम इस पर हम क्या लगाएँगे, agriculture infrastructure and development cess लगाएँगे और जो बेसिकली पैसा इकट्ठा होगा हम उसको किसमें यूज करेंगे, to develop the agriculture of India. ठीक है, तो ये जो पैसा हमने बोला है ये पैसा जब आएगा तो उसको यूज भी हम लोगों ने एग्रीकल्चर ऑफ इंडिया पे ही करना है। ठीक बात है, चलो तो नेक्स्ट है आपका the little book of encouragement. ये बुक का नाम है the little book of encouragement. ये किसने रिसेंटली रिलीज करी है? It is been released by the Dalai Lama. ठीक है, तो दलाई लामा ने ये बुक रिलीज करी थी इसलिए न्यूज में था। ये जो भी इंपॉर्टेंट फंक्शनरीज होते हैं, अगर ये कोई काम करते हैं, कोई बुक रिलीज करते हैं तो हमारे लिए वो इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो दलाई लामा वाली तो बहुत इंपॉर्टेंट थी, तो आपने ध्यान रखना इस बुक का नाम the little book of encouragement. ठीक है, चलो नेक्स्ट है आपका mega tech investment textile parks Mitra scheme. हम लोगों ने भी बजट वाला जब डिस्कस किया था उसे मित्र स्कीम हम लोगों ने डिस्कस की थी हल्की सी। मेगा इन्वेस्टमेंट टेक्सटाइल पार्क, देखो ये एक ऐसा एरिया होगा, सरकार ने स्कीम लॉन्च करी है, कई बड़े बड़े हेक्टेयर वाले एरिया में ये लोग क्या करेंगे, टेक्सटाइल की इंडस्ट्रीज लगाएँगे। और वो इंडस्ट्रीज कौन लगाएँगे मेनली, जो फॉरेन कंपनीज हैं। तो ऐसे जगहों पर जहाँ पर इंडस्ट्री लगाने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रेगुलेशन है, बहुत अच्छी फैसिलिटीज हैं, तो फॉरेन कंपनीज क्यों नहीं आएँगी? तो एक ऐसा एरिया, एक ऐसा मेथड डेवलप करवा देना बाय द सरकार तो कि फॉरेन कंपनीज भी यहाँ पर आके आए, यहाँ पर आए और टेक्सटाइल पार्क में इन्वेस्ट करने के लिए राजी हो जाए। तो ये जो पूरी का पूरा ऑब्जेक्टिव है that is the objective of Mitra scheme और ये लॉन्च किया है निर्मला सीतारमन जी ने यूनियन बजट 2021 और 22 वाले में। ठीक है, पेपर पर क्वेश्चन आया कि Mitra scheme is related to which sector, तो it is related to the textile sector. ठीक है, याद रखने के लिए इंपॉर्टेंट है। यही अगर हम हाईलाइट्स की बात करें तो ये क्या होगा, it will enable the textile industry to become globally competitive. कि अगर ऐसा होगा तो फॉरेन कंपनीज भी इंडिया में आएँगी, तो इंडिया में जो टेक्सटाइल बन रहा है, कॉटन बन रहा है, सिल्क बन रहा है, जूट बन रहा है, ये सबका सब लोग एक्सपोर्ट भी कर पाएँगे। तो it will make the Indian textile industry as a global competitive. ठीक है, तो इंपॉर्टेंट चीज इसमें थोड़ी सी ये देख लेना। तो जो मैंने बोला वही बेसिकली स्लाइड्स में भी है, मैंने हिंदी में बोल दिया है बस। ठीक है, एक बार रिवाइज करोगे तो एक बार आपका और थोड़ा सा पक्का हो जाएगी ये चीज़। नेक्स्ट है आपका इंडिया का पहला एम्प्यूटी क्लिनिक खोला गया है चंडीगढ़ में। चंडीगढ़ ही पहली कंट्री जिसमें carbon watch carbon watch implement किया था और चंडीगढ़ ही ऐसी पहली सिटी है, खास करके पीजीआई ऑफ चंडीगढ़, इसने पहला एम्प्यूटी क्लिनिक खोला है। बेसिकली जो भी आपके आ, कोई ऐसे पर्सन जिनका कोई लिम्ब काम नहीं करता है या फिर कोई बॉडी का पार्ट काम नहीं करता है, दे आर बेसिकली एम्प्यूटीज, तो उसको ढंग से उनको दोबारा से मेन स्ट्रीम में लेकर आने के लिए सरकार जो पीजीआई है उसने पहला क्लिनिक खोला है जिसमें जितने भी ऐसे लोग होंगे जिनके ये प्रॉब्लम्स होंगी उनके साथ वो पूरा होलिस्टिकली डील करेंगे। मतलब उनको they will try to make them better part of the society, ताकि वो किसी भी चीज़ से पीछे ना रहे बाकी लोगों से। ठीक है, तो पहला क्लिनिक चंडीगढ़ में खुला है, ये आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट है इंडिया का पहला सेंटर खुलेगा for the wetland conservation and management, ये चेन्नई में खुलेगा, इंपॉर्टेंट है। वेटलैंड क्या होता है हम लोगों ने देखा है, रामसर कन्वेंशन क्या होती है हम लोगों ने देखा है। तो जो भी चीजें हमें करनी है टू कंजर्व दी वेटलैंड्स, वो क्या होगा, एक कम से कम एक कमीशन तो होनी चाहिए नॉर्मली कि वो जो रेगुलेट करे, जो मॉनिटर करे, तो that monitor, that regulation is by the centre for the wetland conservation and management in India, जो कहाँ खोला जाएगा, चेन्नई में खोला जाएगा ये। ठीक है, और ये जो पूरा का पूरा सेंटर है वो किसके अंडर खोला जाएगा, it is a part of the national centre for sustainable coastal management. ये इंपॉर्टेंट है, ये जो सेंटर खोला जा रहा है that is under the scheme of national centre for sustainable coastal management. ठीक है, याद रखना है आपने कहाँ खोला जा रहा है, कौन सी स्कीम के अंडर है और what are the definitions of wetlands and other areas. ठीक है, आपका रिवाइज हो जाएगा इस तरीके से। नेक्स्ट है आपका युद्ध अभ्यास। युद्ध अभ्यास बेसिकली एक एक्सरसाइज है, मिलिट्री एक्सरसाइज है between India and USA. India and USA की जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है जो फरवरी में कंडक्ट की गई थी along the India Pakistan border. तो ध्यान रखना, इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर पर इंडिया और यूएसए बेसिकली युद्ध अभ्यास कर रहे हैं कि इन केस अगर कोई डिजास्टर हो या फिर कोई वॉर हो तो पहले से ही चीजें हमें पता हो उसके बारे में कैसे हमें रिएक्शन देना है। ठीक है, तो Yudh Abhyas is the joint military exercise between India and USA. Next है आपका ई आई यू का democracy index democracy index E I U economic intelligence unit ये डेमोक्रेसी रिपोर्ट कौन रिलीज करता है आपका E I U economic intelligence unit हम लोगों ने मार्च वाले महीने में भी एक डेमोक्रेसी रिपोर्ट की थी annual democracy report which was released by the V Dem Sweden का इंस्टीट्यूट था वी डेम जो वो रिलीज करता था। अगर हम उस अगर हम इसकी बात करें ई आई यू वाले की तो जो इंडिया का रैंक है India rank is the fifty third third sorry India का रैंक है फिफ्टी थ्री एटी थ्री लग रहा है ये बट फिफ्टी थ्री है ये। Fifty three is the rank of India in the E I U का डेमोक्रेसी इंडेक्स और जो टॉप है टॉप किसने किया है आपका? आ, अलग कंट्री होगी इसमें। The top is done by the Norway Norway ने ये बेसिकली टॉप किया है। स्लाइड्स में कई बार मिस हो जाता है कि भाई कहाँ चीज़ कौन सी लिखी हुई थी तो थोड़ा सा इशू हो जाता है। बट इंडिया का रैंक है 53 और जो आपका नॉर्वे है that has been topped पहला जो स्थान है नॉर्वे ने लिया है, जो सेकंड है that is secured by the Iceland बस आपने यही ध्यान रखना है कि पहला और सेकंड कौन है और इंडिया का क्या रैंक है। इंडिया का रैंक है फिफ्टी थ्री टॉप किया है नॉर्वे ने सेकंड है आइसलैंड। ये डेमोक्रेसी रिपोर्ट कौन रिलीज़ करता है? E I U India economic intelligence unit ठीक है, चलो। नेक्स्ट है थर्ड फ़ेज़ ऑफ़ चा बगीचा धन पुरस्कार मेला। चाय बगीचा धन पुरस्कार मेला है इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि अभी रिसेंटली ये आ, मनाया गया था। कहाँ मनाया गया था? ये मनाया गया था आपका आसाम वाले एरिया में गुवाहाटी में। ठीक है, गुवाहाटी मनाया गया था क्योंकि वहीं पर काफ़ी ज़्यादा आपको चाय के बागान देखने को मिल जाएँगे। टी कल्टीवेशन बहुत ज़्यादा होती है आसाम वाले एरिया में। दैट इज़ वाई वहाँ पर ये पुरस्कार मेला लॉन्च किया गया था, मनाया गया था। इस मेले के अंतर्गत क्या होता है, जितने भी आपके टी गार्डन में, चाय के बागानों में काम करने वाली फैमिलीज़ हैं, उनको दिए गए हैं आपको थ्री थाउज़ेंड रुपीज़ उन सभी फैमिलीज़ को तीन हज़ार रुपए दिए गए हैं ताकि वो अपना जो काम है वो ढंग से चला सकें, क्योंकि there are many ongoing protest in that area because of less production of tea in that area. तो इस वजह से क्या है, काफ़ी लोगों को गरीबी की तरफ़ जाना पड़ता है। उस चीज़ को रोकने के लिए सरकार ने क्या बोला है, there would be चाय बगीचा धन पुरस्कार मेला, जिसके अंडर सभी टी गार्डन्स में काम करने वाले फैमिलीज़ को हम लोग तीन हज़ार रुपीज़ देंगे। और ये तीन हज़ार रुपीज़ देने के लिए ही जो है ये मेला अल्टीमेटली मनाया गया था, लॉन्च किया गया था। ठीक है, तो ध्यान रखना कि भाई आसाम वाला है और क्या पैसे दिए हैं और क्या इसका ऑब्जेक्टिव है, ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। नेक्स्ट है आपका श्रीविल्लीपुथुर मेगा मलाई। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये it has become the fifth tiger reserve of Tamil Nadu.
टाइगर रिजर्व इंडिया में बेसिकली क्या होते हैं कि भाई एक ऐसे area which are specifically for the conservation of tigers. अगर वहां पर टाइगर्स रह रहे हैं तो और कोई ह्यूमंस या फिर एग्रीकल्चर या फिर हैबिटेशन वहां पर पॉसिबल नहीं हो सकती, प्रॉपर कंजर्वेशन ऑफ टाइगर्स किया जाएगा। तो अल्टीमेटली क्या है, ये कौन रिलीज करता है कोई भी एरिया को टाइगर रिजर्व, टाइगर रिजर्व कौन रिकॉग्नाइज करेगा? NTCA, national tiger conservation authority. NTCA की परमिशन के बिना कोई भी एरिया टाइगर रिजर्व नहीं बन सकता। कोई भी एरिया टाइगर रिजर्व अगर इंप्लीमेंट करना है, बनाना है, that would be decided by the NTCA, national tiger conservation authority. ठीक है, तो ये फिफ्थ है तमिलनाडु वाले एरिया में। अगर हम पहले चार की बात करें तो पहले चार हैं आपके Mudumalai, one is the Mudumalai, second is Anaimalai, third is Sathyamangalam, Sathyamangalam and fourth is the Kalakkad, Kalakkad Mundanthurai. ठीक है, नाम हल्के से तमिलियन ओरिजिन के हैं तो घबराना नहीं इनको देख के, एक दो बार रिवाइज करोगे तो चीजें याद भी हो जाएंगी। तो पहले चार थे आपका मुदुमलाई, अनाईमलाई, सत्यमंगलम और कलाकड़ मुदुनथुरई, ये चार पहले थे। अभी रिसेंटली नया टाइगर रिजर्व बनाया गया है तमिलनाडु में, विच इज श्रीवल्लीपुथुर मेघामलाई। ठीक है, तमिलनाडु में ये है, रिसेंटली अभी इसको लॉन्च किया गया है। ठीक है, चलो नेक्स्ट आपके लिए होमवर्क ये है कि आपने पता करना है कि भाई इंडिया में टोटल टाइगर रिजर्व कितने हैं, क्या 51 है, 52 है, 53 है, कितने हैं। तो आपके लिए होमवर्क है, काम है आपके लिए। ठीक है, नेक्स्ट है आपका इंडिया का पहला जियो थर्मल पावर प्रोजेक्ट कहां पर लगाया जाएगा? It will be developed in the Ladakh area. Ladakh जगह के में एक पुगा विलेज है, पुगा विलेज में ये प्लांट लगाया जाएगा। देखो अगर हम बात करें what do you mean geothermal power project, geothermal वैसी जियोथर्मल पावर प्लांट्स वो प्लांट्स होते हैं जिसमें हम लोग इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं with the use of, with the use of earth का मेंटल वाला एरिया। अगर हमें, हमें ये चीज पता है कि अर्थ पे तीन लेयर्स हैं, क्रस्ट, मेंटल और कोर। जो मेंटल है उसमें मैग्मा प्रेजेंट है। अगर क्रस्ट की थिकनेस कम होती है, है ना, अगर क्रस्ट की जो है वो थिकनेस कम है तो इस थिकनेस कम होने की वजह से क्या है, जो मैग्मा नीचे वाली लेयर में है वो इसके हल्का सा पास हो जाता है। तो इस वजह से क्या होता है, इस वाले एरिया में हम लोग by the usage of geothermal power projects इस हीट को यूज करके हम लोग इलेक्ट्रिसिटी भी बना सकते हैं। तो that is the objective of geothermal power project, जो इंडिया में कहाँ लगाया जाएगा? इंडिया में ये लद्दाख में पुगा विलेज में लगाया जाएगा। अभी तक जितने भी जियोथर्मल प्रोजेक्ट्स हैं वो सिर्फ या तो खाने के लिए हम लोग यूज करते हैं या फिर हम लोग किसी और पर्पज के लिए यूज करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी के लिए यूज नहीं कर सकते मेनली। तो अभी लद्दाख में पहला लगेगा इंडिया का जियोथर्मल पावर प्रोजेक्ट जो 2022 तक कंप्लीट होने की आशंका है, मतलब आशंका नहीं आशा है।
और ये लगा कौन कौन रहा है? ये एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है between the ONGC, LAHDC, Ladakh वाले एरिया की डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन एंड मतलब ये ONGC and Ladakh government mainly. ठीक है, तो ध्यान रखना ओएनजीसी की सहायता के साथ जो लेह वाला मतलब डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन है वो लद्दाख में पहला जियोथर्मल पावर प्लांट लगाने जा रहा है। ठीक है, चलो नेक्स्ट है आपका SC Supreme Court stay the dismantling of INS Virat. Important है क्योंकि आईएनएस विराट को सरकार ने डिसमेंटल करने के आदेश दे दिए थे। मतलब इसमें जितना भी स्क्रैप मटेरियल है या फिर स्टील है, आयरन है या फिर और भी चीजें जो आप इस शिप में से निकाल सको वो निकाल लो और वो कहीं और यूज कर लो। That is the meaning of आपका डिसमेंटलिंग ऑफ ए शिप। ठीक है, लेकिन अभी किसी ने पिटीशन फाइल करी कि भाई जो आईएनएस विराट है ना वो बहुत ज्यादा एक इंपॉर्टेंट है according to history of India, तो आप इसको डिसमेंटल मत करो, आप इसको म्यूजियम बना दो एक। तो इस पिटीशन के चलते हुए सरकार सुप्रीम कोर्ट ने अभी इसको स्टे लगा दिया है कि भाई डिसमेंटलिंग जो है इस आईएनएस विराट की रुक जाएगी। अगर हम देखें आईएनएस विराट के बारे में तो आईएनएस विराट क्या है आपका? It is a kind of aircraft carrier, it is a aircraft carrier. कई सारी शिप्स ऐसी होती हैं जिसमें से एयरक्राफ्ट लैंड कर सकता है और टेक ऑफ कर सकता है, तो ये एक ऐसा ही वो है। देखो ये that is the INS Viraat. एक देखो पूरा रनवे बना हुआ है ना, क्योंकि इस पर रनवे से टेक ऑफ भी कर सकता है और लैंड भी कर सकता है एयरक्राफ्ट। तो INS Viraat was the aircraft carrier of India till 2013। 2013 तक ही INS Viraat was the aircraft carrier of India, but उसके बाद इसकी जगह किसने ले ली थी? आईएनएस विक्रमादित्य ने इसकी जगह ले ली थी। Now INS Vikramaditya is the only aircraft carrier of India, it is the only. इससे पहले कौन था? आईएनएस विराट था, बट विराट का काम खत्म कर दिया 2013 तक, और 2017 में इसको डीकमीशन कर दिया गया कि भाई अभी नेवी का ही पार्ट नहीं है, तो इसको डीकमीशन करने के बाद डिसमेंटलिंग के इसको आदेश दे दिए गए थे। Now INS Vikramaditya is the only aircraft carrier in India. अभी आईएनएस विक्रांत भी बन रहा है नया एयरक्राफ्ट कैरियर, बट अभी अब ऑपरेशनल स्टेजेस पर है, अभी वो पूरी तरीके से बना नहीं है। तो अभी सिर्फ आईएनएस विक्रमादित्य ही आपने ध्यान रखना है। और ये आईएनएस विराट न्यूज में था तो हम लोग हम लोगों ने थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ लिया। बस ध्यान, ये एक और ध्यान रख लेना कि जो आईएनएस विराट है ना बेसिकली ये हम लोगों को ब्रिटिश ने दिया था। ब्रिटिश ने अपने यहाँ से तो उसका काम खत्म कर दिया था, उसके बाद इसने इंडिया को बेच दिया था और तब इंडिया ने इसको थोड़ा सा रेनोवेट करके यूज करना शुरू कर दिया था। तो इंडिया ने ये 1987 में कमीशन किया था और 2017 तक ये इंडियन नेवी का पार्ट रहा, मतलब अराउंड 30 साल तक आईएनएस विराट ने इंडियन नेवी को सर्व किया है। अभी इसको डिसमेंटल करने के आदेश दिए थे बट वो भी सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिए। ठीक है, चलो नेक्स्ट है एक्सरसाइज ट्रॉपेक्स 21। ट्रॉपेक्स 21 ध्यान रख लेना, इसका एक तो theatre level operational readiness exercise. ये जो ट्रॉपेक्स 21 है, ट्रॉपेक्स ये जो है किसी कंट्रीज के बीच में नहीं हो रही है, ये इंडिया की नेवी ही कंडक्ट करवा रही है, जिसमें Indian air force, Indian coast guard, Indian military और इंडियन और भी जितनी भी एक्सरसाइजेज हैं, जितनी भी, अ, कमांड्स हैं बेसिकली इंडियन मिलिट्री की, वो पार्टिसिपेट करती हैं। ये देखने के लिए कि अगर in case of any war क्या सभी में आपस में रेडीनेस है, कि क्या वो बहुत जल्दी तरीके से काम कर सकते हैं, इक्विपमेंट्स को लोड करना है या फिर मिसाइल्स को लॉन्च करना है, एयरक्राफ्ट्स को लॉन्च करना है, तो ये सब जो प्रैक्टिस की जाती है मेनली, तो that practice का जो नाम इज द एक्सरसाइज ट्रॉपिक्स, और ये 2 साल में एक बार की जाती है। It is the biennial, it is the biennial exercise, 2 साल में एक बार की जाने वाली, जिसमें सभी organisations of the Indian military are check their readiness in case of any war और एनी डिजास्टर और एनीथिंग। ठीक है, चलो नेक्स्ट है Jalabhishekam water conservation campaign. Jalabhishekam water conservation campaign basically अभी, आ, मिनिस्टर, मिनिस्टर ऑफ डिफेंस ने, राजनाथ सिंह ने ये, आ, आ, लॉन्च किया था, रिलीज किया था। ये बेसिकली कहाँ पर है? ये एमपी वाले एरिया में सिचुएटेड है। नाम से क्लियर जलाभिषेकम वाटर कंजर्वेशन कैंपेन कि भाई ऐसे कैंपेन, ऐसी अवेयरनेस ड्राइव लेकर आई जाएँगी जिसमें लोगों को, आ, जो है आपके वाटर को कंजर्व करने की टैक्टिक्स बताई जाएँगी। हमने मार्च वाले में भी एक टॉपिक किया था जिसमें हम लोगों ने कंजर्वेशन की बात करी थी, जिसमें, अ, जल शक्ति अभियान catch the rain, catch the rain campaign की हमने बात करी थी। वहां पर भी रेन वाटर को हार्वेस्ट करने के लिए कुछ चीजें लोगों को बताई जाएँगी, अवेयरनेस कैंपेन चलाया जाएगा। वैसे ही यहाँ पर मध्य प्रदेश में ये कैंपेन चलाया गया है जिसको इनॉग्रेट किया था राजनाथ सिंह ने। तो Jalabhishekam water conservation campaign is basically for the Madhya Pradesh government. और ये क्या है, this, uh, campaign become significant in case of climate change, क्योंकि जैसे क्लाइमेट चेंज हो रहा है ना, वैसे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है। क्लाइमेट चेंज की वजह से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, जिसकी वजह से काफी ज्यादा गर्मी बढ़ रही है। तो जब गर्मी ज्यादा बढ़ेगी तो पानी इवेपोरेट बहुत ज्यादा जल्दी तरीके से होगा, तो पानी की कमी फेस करने को मिलती है हमें। तो जब पानी की कमी फेस करोगे तो ultimately no water will be present to take care of your needs. तो उस टाइम पर आपको वाटर कंजर्वेशन करनी ही पड़ेगी, कुछ भी हो जाए। तो वो एक मेथड चलाया गया है, कैंपेन चलाया गया है, जिसमें आपको ये तकनीक बताई जाएँगी कि भाई आप कैसे वाटर को कंजर्व कर सकते हो। That is the Jalabhishekam campaign by the Madhya Pradesh government and it was launched by the Ministry of Defence Rajnath Singh. इतना आप लोगों को ध्यान रखना है। नेक्स्ट है centre for centre for science and environment ने एक रिपोर्ट रिलीज करी है स्टेट ऑफ एनवायरमेंट। ठीक है, centre for science and environment ने एक रिपोर्ट रिलीज करी है स्टेट ऑफ एनवायरमेंट, जिसमें इसने ये बोला है कि भाई जितने भी अगर हम सस्टेनेबल डेवलपमेंटल गोल्स की बात करें, एसडीजी की बात करें, हमने देखा था एसडीजीज आर मेनली 17 टारगेट्स और वन, अ, 17 गोल्स and 169 targets. तो इसमें मेनली क्या है, इंडिया जो है 117 नंबर पर है आउट ऑफ 192 कंट्रीज। ये हमने खुद ही बता दिया आपने आपको कि भाई हम जो काम कर रहे हैं to achieve the sustainable developmental goals, वो हम लोग बहुत धीरे कर रहे हैं, हमें इसकी पेस को बहुत जल्दी बढ़ाना पड़ेगा if we want to achieve the sustainable developmental goals. और ये इस रिपोर्ट में बेसिकली इसने बोला है। तो आपको स्टेट ऑफ एनवायरनमेंट रिपोर्ट ध्यान रखनी है कि इसने क्या बोला है, कौन रिलीज करता है, सी एस ई रिलीज करता है, और हल्की सी इसकी जो फाइंडिंग्स हैं वो क्या है। और इसने एक और चीज क्या बोली है कि तारापुर हिंदी महाराष्ट्र वाला area is the most polluted cluster in India. ठीक है, एक तो इसने ये बोला है और साथ में इसने कुछ और भी चीजें बोली हैं कि भाई इंडिया में जो पोल्यूशन लेवल है वो बढ़ गया है, इंडिया में एयर पोल्यूशन बढ़ गया है, इंडिया में वाटर पोल्यूशन बढ़ गया है, इंडिया में और चीजें भी बहुत ज्यादा तरीके से डाउनग्रेड होती जा रही हैं। तो ये पूरा का पूरा इस, इस रिपोर्ट में इसने बताया है। रिपोर्ट क्या है, किसने रिलीज किया है और अल्टीमेटली इसके दो तीन, अ, ऐसी रिकमेंडेशन जो आपको याद करनी हो, ये इंपॉर्टेंट है ये वाली। As far as the sustainable development is, uh, concerned, uh, India का जो रैंक है वो that is 117 out of 192 countries. ठीक है, हमने खुद ही बताया आपने आपको ये। नेक्स्ट है आपका state of school feeding world wide report. ये रिपोर्ट आपने ध्यान रखनी है बिकॉज इट इज इंपॉर्टेंट और रिलीज किया जाता है इसको United Nations World Food Programme W F P. Report का नाम ध्यान रखना, state of school feeding world wide, uh, report, और ये रिलीज करता है यूनाइटेड नेशंस का वर्ल्ड फूड प्रोग्राम। इसके अंतर्गत इन लोगों ने बोला कि भाई जब लॉकडाउन नहीं लगा था ना, तब तक देयर वर 338 मिलियन चिल्ड्रन थे जो, अ, खाना खा रहे थे by the, uh, by the schools. जैसे इंडिया में चलता ना मिड डे मील स्कीम, वैसे ही पूरे वर्ल्ड में भी चलती हैं स्कूल्स के रिगार्डिंग। तो पूरे स्कूल्स में जब ये, अ, कोरोना लॉकडाउन लग गया तो अल्टीमेटली ये three thirty, three eighty eight million children जो थे उनको फिर मील्स नहीं मिल पाए, उनको खाना नहीं मिल पाया, तो अल्टीमेटली इनका जो न्यूट्रिशन लेवल है वो भी डाउनग्रेड हो गया। तो इस रिपोर्ट में यही बताया गया है। एक तो रिपोर्ट का नाम ध्यान रख लेना, कौन रिलीज करता है और अल्टीमेटली इसमें क्या रिकमेंडेशंस दी गया था। इसमें खास करके, अ, फोकस किया गया है ऑन द कोरोना लॉकडाउन। ठीक है, चलो नेक्स्ट है आपका प्रेसिडेंट ने इनॉग्रेट किया है वर्ल्ड का लार्जेस्ट स्टेडियम। लार्जेस्ट स्टेडियम कौन है आपका? गुजरात में है। पहले इसका नाम मोतेरा था, लेकिन अब इसका नाम चेंज कर, क्या कर दिया गया है, नरेंद्र मोदी, अ, स्टेडियम इसका नाम रख दिया गया है। पहले मोतेरा नाम था इसका। इससे पहले कौन था सबसे largest stadium? It was the MCG, Melbourne cricket ground. ठीक है, तो पहले मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड था, अब मोतेरा हो चुका है, नरेंद्र मोदी स्टेडियम इसका नाम है, गुजरात में ये है। अभी रिसेंटली इसको रिलीज, इसको लॉन्च किया गया था by the president Rajnath Kovind, Ramnath Kovind. ठीक है, तो आपने ध्यान रख लेना।
नेक्स्ट है two years of PM Kisan scheme. एक तो ये किसान स्कीम कब लॉन्च किया गया था? On the twenty fourth of February two thousand twenty one. इस स्कीम के अंडर क्या था कि भाई जितने भी, अगर हम स्टार्टिंग की बात करें तो स्टार्टिंग में स्कीम जब लॉन्च किया गया तो जितने भी ऐसे फार्मर जिनके पास दो हेक्टेयर से कम की जमीन है उनको पूरे साल में छह हजार रुपए प्रोवाइड किए जाएंगे इन द थ्री इंस्टॉलमेंट्स, दो दो हजार की तीन इंस्टॉलमेंट्स में। लेकिन धीरे धीरे क्या कर दिया गया कि भाई सिर्फ और सिर्फ इन्हीं फार्मर्स को नहीं, जितने भी फार्मर्स हैं पूरी इंडिया में उनको पूरे साल, मतलब एक साल में छह हजार रुपीज देने पड़ेंगे। मतलब जो लिमिट थी दो हेक्टेयर वाली वो फिर ये रिमूव कर दी गई थी। अब जो है सर, अब जो पूरे इंडिया में कोई भी फार्मर अगर है जिसके पास लैंड है जिस पर वो खेती करता है तो अल्टीमेटली उसको छह हजार रुपये मिलेंगे ही मिलेंगे। लेकिन कुछ ऐसे एफ्लुएंट फार्मर्स हैं, कुछ लैंडलॉर्ड्स हैं जिनके पास बहुत ही अमाउंट ऑफ जमीन है, उन लोगों को तो इस स्कीम से अलग रखा गया है। मतलब तो कुछ ऐसे हैं नॉन एफ्लुएंट फार्मर्स जो हैं have been excluded from this scheme. तो ये ध्यान रख लेना, अदरवाइज जो लिमिट थी, जो कैप थी टू हेक्टेयर वाली, वो रिमूव कर दी गई है। तो इस बात को, इस पूरी स्कीम को जिसमें रुपीज देते हैं सब फार्मर्स को ये सरकार, तो उसको दो साल हो गए थे क्योंकि ये दो, चौबीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस में लॉन्च किया गया था। पेपर में कभी-कभी ना डेट्स भी आ जाती हैं कि भाई कौन सी डेट को ये मिशन लॉन्च किया गया है, कौन सी स्कीम लॉन्च की है किस डेट को, तो ध्यान रख लेना इंपॉर्टेंट स्कीम है किसान स्कीम, पूरे वर्ल्ड, पूरे, अ, इंडिया लेवल पे चलती है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलो नेक्स्ट है आपका national urban digital mission. Simple कुछ नहीं है, बजट में ही लॉन्च किया गया था एक ऐसा डिजिटल मिशन जिसमें हर चीज डिजिटलाइज्ड होगी। आपने कोई कंप्लेंट डालनी है, आप कंप्लेंट डिजिटली कर रख सकते हैं। आपने बर्थ सर्टिफिकेट किसी अपने बच्चे का बनवाना है तो आप ऑनलाइन कर सकते हैं। आपने कोई इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन लेना है तो आप ऑनलाइन ले सकते हैं। ये सब क्या है, it is the objective of the national digital, uh, urban digital mission. खास करके अभी अर्बन एरियाज में चलाया गया है क्योंकि रूरल एरियाज में भी इतना ज़्यादा इंटरनेट कनेक्टिविटी है नहीं, इतनी लोगों में अवेयरनेस भी नहीं है। तो अर्बन डिजिटल मिशन है बेसिकली अर्बन एरियाज में, अ, लोगों को ज़्यादा अमाउंट ऑफ डिजिटलाइजेशन को प्रमोट करना, जिससे लोगों को काफ़ी एक तो, अ, अ, मोबाइल कनेक्शन ज़्यादा प्रोवाइड कर सके, इंटरनेट कनेक्टिविटी प्रोवाइड कर सके और साथ में लोगों में ये स्किल प्रोवाइड कर सके कि वो, अ, उस डिजिटाइजेशन का ढंग से, अ, यूज़ कर सके। ठीक बात है, तो that is the national urban digital mission. ये रिसेंटली लॉन्च किया गया था by in the twenty third of February, इसलिए ये इन न्यूज में था। ठीक है, सिंपल याद रहेगा, तो ये इंपॉर्टेंट था इसलिए हमने किया है ये। नेक्स्ट है Japan appoints the loneliness minister to check suicide rate. काफी ज्यादा सुसाइड रेट बढ़े हैं पूरे, अ, वर्ल्ड में, even after this corona lockdown. तो सुसाइड रेट काफी बढ़े हैं। सबसे पहले यूके, यूनाइटेड किंगडम ने एक ऐसा मिनिस्टर रखा था अपनी सरकार में जिसने पूरा, जिसका काम क्या था बेसिकली सुसाइड रेट को देखना कि भाई सुसाइड रेट अगर किसी एरिया में बढ़ रहा है तो वो क्यों बढ़ रहा है और अगर उसको रोकना है तो हम क्या काम कर सकते हैं उसको रोकने के लिए। तो ये सारे काम जो है वो, वो मिनिस्टर के अंडर आते थे।
After United Kingdom, after Britain, ये सबसे, ये सेकंड काम किसके द्वारा किया गया है? जापान के द्वारा किया गया है, क्योंकि जापान कंट्री में बहुत ज्यादा सुसाइड रेट जो है वो बढ़ गया है इन द रिसेंट डिकेड्स। तो इस वजह से इन लोगों ने अपना नया एक लोनलीनेस मिनिस्टर रखा है to check the suicide rate in that country. ठीक है, चलो नेक्स्ट है V L S R S A M. V L मतलब वर्टिकल लॉन्च और S R S A M मतलब surface to air missile, short range, short range surface to air missile vertical launch. नाम से क्लियर मिसाइल कौन सी होगी? सरफेस टू एयर होगी, मतलब सरफेस से एयर को अगर कोई, अ, कोई चीज मारनी हो तो अल्टीमेटली आप उसको, अ, हिट कर सकते हैं फ्रॉम सरफेस टू एयर। और कौन सा है? वर्टिकल लॉन्च है। तो ये जो मिसाइल है बेसिकली किसने लॉन्च किया है? This has been launched by the D R D O, defence research and development organisation. कहाँ से लॉन्च किया है इसने? That has been launched off Odisha coast. Odisha के पास एक चिलिका लेक है, चिलिका लेक के राइट साइड में there was an island, was नहीं, there is an island, APJ Abdul Kalam island, APJ Abdul Kalam island, जिसके, अ, जिस, जिसको हम यूज करते हैं टू, अ, लॉन्च द मिसाइल्स। हमने पहले किया था मार्च वाले में श्रीहरिकोटा, वहाँ से हम लोग सारे सैटेलाइट लॉन्च करते थे, यहाँ से हम सारी मिसाइल्स लॉन्च करते हैं। तो ये अभी वी आर जो V L S R S A M है ये यहाँ से लॉन्च किया गया है by the D R D O. और इसका बेसिकली काम क्या है, वर्टिकल लॉन्च का मतलब होता है कि भाई जैसे कोई शिप जा रही है, शिप जो है मोबाइल स्टेटस में है, वो अभी रुकी नहीं हुई है, वो चल रही है, तो भी चलते टाइम पर भी जो मिसाइल है वो ढंग से लॉन्च किया जा सके with the accuracy, that is the vertical launch. तो शिप जब चल रही है तब भी जो मिसाइल अगर आपने लॉन्च करी है शिप के थ्रू और एयर में लॉन्च करी है तो वो एयर के टारगेट को विद एक्यूरेसी हिट कर सके, और ये इस टेस्ट में हिट भी किया है। तो डीआरडीओ ने इसकी मैक्सिमम रेंज भी, अ, सक्सेसफुली, अ, अचीव करी है, मिनिमम रेंज भी सक्सेसफुली अचीव करी है, और जितने भी टेस्ट इन लोगों ने किए हैं वर्टिकल लॉन्च के, जहाँ पर with the in the, uh, when the ship is in the movement, तब भी जो मिसाइल अगर आप लॉन्च कर रहे हो तो अल्टीमेटली वो ढंग से उसी जगह पर जाकर पिन पॉइंट होकर एक्यूरेसी के साथ उस टारगेट को हिट कर रही है, उसको डिस्ट्रॉय कर रही है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट था इसलिए हम लोगों ने इसको किया है डिस्कस। नेक्स्ट है आपका world day of social justice. ध्यान रख लेना कौन सा डे है, that is the twentieth of February. जितने भी हम लोग इस इन स्लाइड्स में कर रहे हैं ना डे, कम से कम ये तो याद कर ही लेना यार, है ना। बाकी तो डे बहुत ज्यादा है, लेकिन जो हम लोगों ने डिस्कस किए कम से कम वो तो इंपॉर्टेंट है ही, आपको वो याद करने ही है। World day of social justice that is on the February twentieth, और आपने इसकी थीम ध्यान रखनी है, a call for the social justice in the digital economy. जैसे जैसे ऑनलाइन का जमाना आता जा रहा है वैसे वैसे जो है जस्टिस कम होता जा रहा है। ज़्यादा आप कह लो कि इंटरनेट पर एक्सप्लोइटेशन होती है या फिर पोर्नोग्राफी है, ये ज़्यादा बढ़ जाती है, तो उस वजह से क्या है, एक जस्टिस नहीं मिल पाता है। तो जिसकी थीम यही है कि डिजिटल इकोनॉमी में जहाँ पर डिजिटलाइजेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है उसमें जस्टिस मिले। तो a call for the social justice in the digital economy under the World Day of Social Justice which is celebrated on the twentieth of February. Important है, यह ध्यान रखना। नेक्स्ट है Saudi Arabia opens up armed forces for women. Paper में अगर क्वेश्चन आया कि भाई which country has recently inaugurated, recently allowed the women in the armed forces, that is Saudi Arabia. Saudi Arabia पहले विमेन जो थी अलाउड नहीं थी आर्मी में जाने के लिए, but after this amendment, after this scheme of Saudi Arabia, now women are also allowed to enter into the armed forces, because now अब वहाँ पर क्या है, सऊदी अरेबिया में काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट चल रहे हैं, जहाँ पर विमेन अपने राइट्स के लिए लड़ रही हैं कि हमें आर्म्ड फोर्सेज में इंक्लूड होने दो, हमें ड्राइविंग लाइसेंस दो, हमें गाड़ी चलाने का जो है वो डिसीजन हमारे हाथ में होना चाहिए, हम अगर कहीं जाना चाहें तो हमें अकेले जाने की इजाज़त भी हो, हमें किसी के साथ नहीं जाना पड़े, क्योंकि वहाँ पर सोसाइटी रिग्रेसिव थोड़ी टाइप सी है। तो इतना डिटेल में नहीं करेंगे, बट आपको ध्यान रखना है कि भाई कौन सी ऐसी कंट्री है जिसने रिसेंटली अभी विमेंस को इंक्लूड किया है in the armed forces, that is Saudi Arabia. ठीक है, चलो नेक्स्ट है इंडिया इंडोनेशिया की एक्सरसाइज है PASSEX exercise. PAS exercise is basically India and Indonesia, कौन सी है इनकी नेवीज की स्कीम, नेवीज की एक्सरसाइज है, मिलिट्री एयरफोर्स की नहीं है, नेवी वाले की है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और ध्यान रखेंगे फरवरी 18 में ये कंडक्ट किया गया था। इंडिया को रिप्रेजेंट किया था आपके आईएनएस तलवार ने, और इंडोनेशिया के लिए को, को रिप्रेजेंट किया था के आर आई बुंग तोमो ने। बेसिकली शिप के नाम है, आईएनएस तलवार अगर आ जाए कि which ship represented India in the PASSEX exercise, that is INS Talwar. ठीक है, और PASSEX is exercise between India and Indonesia. ठीक है, तो ये ध्यान रख लेना हल्का सा। नेक्स्ट है इंडियन ऑयल एंड नॉर्वे का ग्रीन स्टैट। तो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन आईओसी और नॉर्वे का green stat organisation has join hands for the hydrogen research. Hydrogen जो है बहुत ज़्यादा जगहों पर काम आती है, बैटरीज में काम आती है, एनर्जी, एनर्जी बनाने के लिए काम आती है, लेकिन हाइड्रोजन को बनाना जो हमने भी डिस्कस किया था कि वो रिन्यूएबल से भी बन सकती है और नॉन रिन्यूएबल से भी बन सकती है। तो इंडिया और नॉर्वे ने अभी बेसिकली एग्रीमेंट साइन किया है जिसमें इन्होंने ये बोला है कि भाई हम लोग क्या करेंगे, जो हाइड्रोजन है उसको कहाँ से बनाएंगे, फ्रॉम द रिन्यूएबल सोर्सेज, या तो सोलर एनर्जी से बनाएंगे, हाइड्रो से बनाएंगे, विंड से बनाएंगे, वो देख लेंगे बाद में, बट कम से कम वो रिन्यूएबल तो रहेगा ही रहेगा। ठीक है, तो हाईलाइट्स इसकी बेसिकली यही है कि भाई इन दोनों ने आपस में प्लेज लिया है कि भाई हाइड्रोजन को हम लोग अगर बना रहे हैं, को हम अगर रेगुलेट कर रहे हैं, तो ultimately that should be from the renewable sources of energy. ऐसा नहीं कि कोल से एनर्जी बनाई है उससे हाइड्रोजन बनाया है, ऐसा नहीं, रिन्यूएबल सोर्सेज से ही। और ये जो एग्रीमेंट है that is India and Norway.
पेपर में स्टेटमेंट आ सकती है कि रिसेंटली अभी कौन सी दो कंट्रीज ने एग्रीमेंट किया है जिसमें उन लोगों ने रिन्यूएबल सोर्सेज से हाइड्रोजन बनाने का प्रण लिया है, तो इंडिया और नॉर्वे है। इंडिया का इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन आईओसी और नॉर्वे का ग्रीन स्टार्ट ऑर्गेनाइजेशन के बीच में ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया है। ठीक है, चलो नेक्स्ट है आपका US officially rejoin the Paris climate deal. Donald Trump ने बेसिकली जो भी काम किए थे वो सारे आपके नए प्रेसिडेंट ने आके सारे के सारे उल्टे कर दिए हैं। ट्रंप ने कहा था कि we are going from the Paris climate deal, but दोबारा से USA has become the part of Paris climate deal. Paris climate deal is basically है जहाँ पर आप क्लाइमेट चेंज को रोकने की बात करते हैं। ठीक है, क्या पेरिस क्लाइमेट डील है? अल्टीमेटली इसमें क्या होता है कि हर कंट्री, सभी कंट्रीज के सहयोग से क्या होगा कि जो वर्ल्ड की जो अर्थ का टेम्परेचर है, अर्थ के टेम्परेचर को हमें प्री इंडस्ट्रियल लेवल से, अगर हम बात करें जब तक इंडस्ट्रीज नहीं आई थी, प्री इंडस्ट्रियल लेवल में मान लेते हैं कि अर्थ का एवरेज टेम्परेचर वाज 20 डिग्री सेल्सियस, मान लेते हैं अर्थ का average temperature was 20 degree Celsius, average ले रहे हैं, सर्दी गर्मी सबका मिलाकर एक एवरेज ले लिया है जिसका 20 डिग्री सेल्सियस हमारा आंसर आया है। तो प्री इंडस्ट्री लेवल में जितना एवरेज टेम्परेचर था उसको हमें अर्थ के टेम्परेचर को 2 डिग्री इंक्रीज होने से बचाना है। मतलब जो है 20 से 22 डिग्री ये हो सकता है, 2 डिग्री तक ही रखना है, बट ये 22 से 23 नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर 1 डिग्री जैसे इंक्रीज हुआ वैसे ही क्या ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, ग्लेशियर्स मेल्ट कर जाएँगे और सारी की सारी जो सिटीज हैं कोस्ट पर वो सबमर्ज हो जाएँगी। तो ये सब ना हो तो जो अर्थ का एवरेज टेम्परेचर है in the pre industrial time वो क्या करना है आपने 20 डिग्री से 22 डिग्री तक होने से बचाना है, मतलब उसके आगे होने से बचाना है, 22 डिग्री तक हो सकता है, लेकिन काम किसके लिए करना है, काम कम से कम करना है आपने 20 डिग्री सेल्सियस से 21.5 तक ही रोकने के लिए, क्योंकि जब टारगेट 1.5 डिग्री का होगा तभी 2 डिग्री अचीव कर पाएँगे हम लोग। ये हमारा पूरा हिस्ट्री रही है हमारी पूरे वर्ल्ड की। तो आपको 20 डिग्री से 22 डिग्री हो सकता है, लेकिन काम किसके लिए करना है कि 21.5 ही रहे वो, that is the average temperature of earth pre industrial level. तो ये जो ऑब्जेक्टिव था ये किसमें बोला गया था, that was said in the Paris climate deal 2015 में। तो दोबारा से यूएसए से वापस आ गया, इसलिए ये न्यूज में था। नेक्स्ट है हैदराबाद। हैदराबाद को नया एक tree city of the world बनाया गया है, that is that is done by the FAO, food and agriculture organisation, जिसके अंतर्गत हैदराबाद को tree city of the world बोला है, क्योंकि उसने बहुत ज्यादा काम किए हैं in the urban areas to grow the trees near the railway lines, near the roadways, near the highways और नियर द कम्युनिटी फॉरेस्ट। तो उसने काफी काम किया है, तो इसलिए इसको tree cities of the tree city of the world का खिताब से नवाजा गया है। नेक्स्ट है आपका International Solar Alliance to launch the World Solar Bank.
ध्यान रखना है आपने, वर्ल्ड सोलर बैंक अभी ये लॉन्च नहीं किया है, अभी इसको लॉन्च करने की बात चल रही है। ये जो बैंक है, जब ये बैंक बन जाएगा तो अल्टीमेटली इसका काम क्या होगा, इंटरनेशनल सोलर अलायंस में हमने मार्च वाले में देखा था कि देयर वाज अराउंड 121 कंट्रीज का सहयोग जो हो सकती हैं, जो within the Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn के बीच में आती हैं, जहां पर सनलाइट बहुत ज्यादा पड़ती है। मार्च वाले हम लोगों ने क्या था कि Italy become the newest member of International Solar Alliance, ठीक है, तो रिवाइज रिविजन हो गई आपकी इस वजह से। तो वर्ल्ड सोलर बैंक मेनली क्या है, एक ऐसा बैंक जो भी कंट्रीज आईएससी की मेंबर्स हैं उनके, उनको अगर कोई सोलर पावर प्लांट लगाना है तो उसके लिए जो पैसा है वो कौन देगा, वर्ल्ड सोलर बैंक देगा उनको पैसा, ठीक है। तो ये बैंक का काम यही होगा कि जितना भी अमाउंट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर कोई कंट्री लगाना चाहती है to implement International Solar Alliance, वो पैसा ये लोगों को प्रोवाइड करेंगे। तो ये रिसेंटली अभी लॉन्च करने की बात कर रहे हैं, बट अभी लॉन्च अभी हुआ नहीं है। तो जब ये लॉन्च हो जाएगा तो और भी जब न्यूज़ में रहेगा तो आपको ध्यान रहेगा कि भी हम लोगों ने पहले पढ़ा हुआ है ये चीज़ को, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आपका इंडिया और मॉरिशस का comprehensive economic cooperation agreement. Basically एक इंडिया और मॉरिशस ने एफटीए साइन किया है। एफटीए मतलब फ्री ट्रेड अग्रीमेंट, जिसमें इंडिया के द्वारा किए गए एक्सपोर्ट और मॉरिशस के द्वारा किए गए आ, हमारे इंपोर्ट्स पर कम से कम इंपोर्ट और एक्सपोर्ट ड्यूटी लगेगी, ठीक है। मतलब अगर इंडिया से कोई चीज़ मॉरिशस जानी है तो उस पर अगर वो चीज़ सौ रुपए की है तो पहले क्या होता था, उस पर पंद्रह रुपीज़ इंपोर्ट ड्यूटी लगती थी, तो टोटल कितना बन जाता था, वो एक सौ पंद्रह बन जाता था, तो वो महंगा पड़ता था मॉरिशस में बेचने के लिए। अब क्या होगा, सौ रुपए की जो चीज़ है वो सौ रुपए में ही मॉरिशस पहुंचेगी, क्योंकि अब इंपोर्ट ड्यूटी खत्म हो गई है after the signing of free trade agreement. Same ऐसे होगा, मॉरिशस से आने वाली चीज़ पर इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगेगी तो उसके बाद भी उसके लिए भी क्या होगा, सस्ता पड़ जाएगा कंज्यूमर्स को, इंडिया वालों को। तो ये चीज़ें अच्छी हैं इंडिया और मॉरिशस के लिए। तो इंडिया और मॉरिशस ने क्या साइन किया है, comprehensive economic cooperation agreement, a kind of FTA, free trade agreement. ये न्यूज़ में इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि मॉरिशस ऐसा पहला अफ्रीकन नेशन है जिसने इंडिया के साथ एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट साइन किया है। अदरवाइज ऐसी कोई भी अफ्रीकन कंट्री नहीं है जिसने इंडिया के साथ एफटीए साइन किया हो, ठीक है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट था ये। अगर हम वही बात करें कि भाई क्या होगा कि इस अग्रीमेंट में 310 ऐसे आइटम इंडिया ने डिसाइड किए हैं कि भाई इन पर कोई इंपोर्ट ड्यूटी मॉरिशस नहीं लगाएगा, और मॉरिशस वाले कितने हैं, 615 प्रोडक्ट्स जो हैं उन पर इंडिया इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगाएगा मॉरिशस वाले प्रोडक्ट्स पे। तो इंडिया वाले 310 और मॉरिशस वाले 615 पर कोई भी इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगाई जाएगी, तभी ये सस्ते मिलेंगे इंडिया वाले या मॉरिशस वाली कंट्रीज में। तो ये थोड़ा ज़्यादा फायदा होगा between the trade of the two countries.
नेक्स्ट है, रशिया ने लॉन्च किया है पहला एक cargo ship to international space station. जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है हमारे स्पेस में, उसको वहाँ पर जो लोग रहते हैं, मतलब जो भी रिसर्च के लिए जाते हैं, उनको कुछ सप्लाईज भी चाहिए होती हैं, फूड चाहिए होता है, वाटर चाहिए होता है, और भी सप्लाईज चाहिए होती हैं। तो बेसिकली उनको वो चीज़ें प्रोवाइड करने के लिए रशिया ने अभी एक कार्गो शिप बेसिकली लॉन्च किया था, जिसके पास पूरा का पूरा फूड सप्लाई वगैरह भर के उसने वो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में लॉन्च किया था। तो ये न्यूज़ में तो ध्यान रख लेना कि भाई रशिया ने अभी रिसेंटली एक कार्गो शिप जो है लॉन्च किया है, किस नाम क्या है उसका, प्रोग्रेस 77, ठीक है, Progress 77 is the name of that cargo ship. Paper में अगर क्वेश्चन आया कि what this term means Progress 77, इसका मतलब वो उस कार्गो शिप का नाम है जो रशिया ने लॉन्च किया है towards the international space station for carrying the food supplies and other supplies for the members of international space station. ठीक है, तो याद रख लेना हल्का सा। नेक्स्ट है वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है traffic crash injuries and disabilities the burden on Indian society. देखो जो इसका पूरा का पूरा आप कह लो कि जो हेडिंग है वो जच नहीं रहा है वर्ल्ड बैंक से, लेकिन वर्ल्ड बैंक ऐसी स्टडीज निकालता है जिसमें ये रोड सेफ्टी को लेके, रेलवे की सेफ्टी को लेके चीजें बताता रहता है बाकी कंट्रीज को। तो इसने इसने लॉन्च किया है इस रिपोर्ट को ट्रैफिक क्रैश इंजरीज। आपने ध्यान रखना है कि ये रिपोर्ट का नाम क्या है और वर्ल्ड बैंक ने ये निकाली है। तो यार इसने बोला क्या है मेनली कि भाई जितना भी आपका जो बर्डन है, अगर किसी का एक्सीडेंट हो जाता है तो जो बर्डन पड़ता है उसकी फैमिली पर वो बहुत ज़्यादा पड़ता है, क्योंकि that member may be the earning member, earning member नहीं भी है तो भी एक स्टिग्मा, एक मेंटल स्ट्रेस तो होता ही है ना एक्सीडेंट जब हो जाता है। तो ये बेसिकली वर्ल्ड बैंक ने रिपोर्ट निकाली है जिसमें उसने ये बोला है कि जितने भी ट्रैफिक में इंजरीज होती हैं, एक्सीडेंट्स होते हैं, उसका जो बर्डन है सोसाइटी पर बहुत ज़्यादा पड़ता है, तो उनको थोड़ा सा रोकना चाहिए। नेशनल सेफ्टी डे भी सरकार ने, इंडिया ने मार्च वाले महीने मनाया था रोड सेफ्टी के नाम से ही। हमने मार्च वाले महीने में डिस्कस किया था कि national safety day is now is basically on the road safety की थीम। ठीक है, तो बेसिकली जो रिपोर्ट है इसका ध्यान रखना, वर्ल्ड बैंक रिलीज करता है। अगर हम इसकी फाइंडिंग्स देखें तो इसने ये बोला है कि जब रोड क्रैश में जो डेथ हो रही है among the urban poor is the 11.6%, मतलब जितने भी एक्सीडेंट्स हो रहे हैं उसमें से 11.6% are those accidents which are mainly the urban poor. और अगर हम बात करें थोड़ा सा कि इसमें एक और है कि जो अल्टीमेटली जो पूरा का पूरा अमाउंट ऑफ बर्डन है पूरा का पूरा उस फैमिली की विमेन पर ज़्यादा पड़ता है, क्योंकि अगर earning member of the family चला जाता है तो अल्टीमेटली जो बर्डन होगा that would be on the female, कि आप अर्न करो अपने पूरे परिवार को चलाओ। तो आपने रिपोर्ट का नाम ध्यान रखना है और आपने अल्टीमेटली किसने रिलीज किया उसको ध्यान रखना है, और हल्की सी रिकमेंडेशन अगर आपको याद रहती है तो वेल इनफ, और अगर नहीं भी रहती तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ नहीं पूछी जाएगी। ठीक है, तो ये है हमारे पूरे फरवरी 2021 के Current Affairs की कंपाइलेशन। अगर आपको इसके साथ आपको पीडीएफ मिल जाएगा, जिससे आप रिवाइज कर सकते हैं और रिवीजन करनी ही करनी है। मैं हर क्लास के लास्ट में आप लोगों को बोलूँगी कि revision is the ultimate key to clear the exams. अगर आप रिवीजन कर रहे हैं तो that means you are on the right track, और अगर नहीं कर रहे हैं तो कितनी वीडियोस देख लो, कितनी बार देख लो, चीज़ें नहीं याद रहेंगी। तो वीडियो अगर देखनी है तो साथ में पीडीएफ भी पढ़ना है, तभी आप लोगों को अल्टीमेट फायदा पहुंचेगा। किसी पेपर में अगर क्वेश्चन आएगा तो वो अटेम्प्ट हो पाएगा, ठीक है। तो बाकी अगर आपको कोई डाउट्स हैं तो हम लोग अभी अब मतलब हमेशा अवेलेबल हैं आप लोगों के लिए, तो पढ़ते रहो। All the best, thank you so much.
हाय, अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आप यूपीएससी 2021 के प्रीलिम्स के लिए सीरियस हैं तो हमारा क्रैश कोर्स जरूर ज्वाइन कीजिए। कोर्स की डिटेल्स आपको हमारी वेबसाइट जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में होगा उस पर मिल जाएंगी, नहीं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं नीचे दिए गए नंबर पर।